Hi guys, welcome to Infinitesimal. मेरा नाम है राजन। आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं प्रोबेबिलिटी के कंप्लीट चैप्टर को। ये एक ऐसा चैप्टर है जो बैंकिंग के मेंस एग्जामिनेशन की अगर बात करें तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। कई बार तो आपको फाइव क्वेश्चंस की एक डीआई आ जाती है और ऐसा भी देखने को मिला है कि बहुत सारे अलग अलग जो आपके अरिथमेटिक के चैप्टर हैं, जैसे मान लीजिए प्रॉफिट लॉस या टाइम एंड वर्क, उसमें भी आपको आजकल प्रोबेबिलिटी का कॉन्सेप्ट देके क्वेश्चन पूछ रहे हैं। इवन नंबर सीरीज, क्वालिटी के अंदर भी आपको पूछा जा सकता है। तो इसका नॉलेज होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप इसको इग्नोर नहीं कर सकते अगर आप मेंस की सीरियस प्रिपरेशन कर रहे हैं तो। और ऐसा नहीं है कि बैंकिंग में ही, बाकी जो एग्जामिनेशन है जैसे एसएससी हो गया या रेलवे हो गया, वहाँ पे भी आपको इसके क्वेश्चन आते हैं, majority of the competitive examination में आते हैं। तो इस वीडियो के हेल्प से मैंने ये ट्राई किया है कि जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में टाइप ऑफ क्वेश्चन है या कॉन्सेप्ट की रिक्वायरमेंट है उसको आपका पूरा का पूरा यहाँ पे पूरा किया जाए। और ये आप लोगों को एक सजेशन देना चाहूँगा कि इस चैप्टर की अगर अच्छे से आप कंप्लीट अंडरस्टैंडिंग चाहते हो, जिससे कि हर तरह के क्वेश्चन आप कर पाएँ, तो एक दूसरा चैप्टर है Permutation एंड Combination, वो आपको मेथड लाइक क्रोनोलॉजी के साथ पढ़ना चाहिए। अगर आप Permutation Combination अच्छे से समझ जाते हैं तब आपको प्रोबेबिलिटी में भी एज सच कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। जैसे ही कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन आएगा तो मैं वहां पे Permutation के कॉन्सेप्ट यूज करूंगा। तो अगर आप वो वाली वीडियो देख के आएंगे जहां पे मैंने Permutation Combination को कंप्लीट अच्छे से बताया है, तो आपको इसमें और अच्छे से इंसाइट्स पता चलेंगी। ठीक है, तो वो वीडियो का लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, पहला ही वीडियो है, अगर आपने उसको नहीं देखा है तो एक बार उसको चेक कर लीजिए, उसके बाद इस वीडियो का फायदा आपको बहुत ज्यादा देखने को मिलेगा। ठीक है, तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं, देखते हैं प्रोबेबिलिटी में क्या है और कैसे इस चीज़ों को हमें समझना है। आगे बढ़ने से पहले ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पे मैं जितने भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स होते हैं with respect to banking examination या कोई मटेरियल मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ या कोर्सेज के बारे में जो इन्फॉर्मेशन होती है वो यहाँ पे मिल जाती है, तो इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है, या फिर आप एट the rate इन्फी प्रेप करके अगर सर्च करेंगे तब भी आपको ये मिल जाएगा। एंड हमारा Infinitesimal ऐप है, अगर आप लोग कोई भी कोर्सेज से रिलेटेड अगर आप इन्फॉर्मेशन जानना चाहते हैं तो हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, यहाँ पे आपको सारे कोर्सेज की कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ऑलराइट, प्रोबेबिलिटी। तो सबसे पहले तो ये समझते हैं कि प्रोबेबिलिटी का लिटरल मीनिंग क्या होता है। तो प्रोबेबिलिटी हमें ये बताती है कि किसी भी चीज़ के होने या ना होने के क्या चांसेस हैं। Alright, so probability is nothing but the chance, और you can say the possibility of occurrence of an event, कि कोई एक इवेंट है, जैसे मान लीजिए कि एक इवेंट को मैं डिफाइन करता हूं कि एक हमारे पास आज क्रिकेट मैच चल रहा है, एक क्रिकेट मैच चल रहा है किसके बीच में, तो सर इंडिया और पाकिस्तान के बीच में।
ठीक है। तो मैंने एक इवेंट डिफाइन किया कि व्हाट इज द पॉसिबिलिटी कि इंडिया जीतेगी, तो ये मेरा इवेंट हो गया। तो प्रोबेबिलिटी आपको वही बताएगी कि इसका न्यूमेरिकल वैल्यू क्या होगा। लाइक like, किसी भी चीज को आप रियलिटी में तो न्यूमेरिकल वे में कंप्यूट करोगे ना कि हाँ सर इंडिया के जीतने की पॉसिबिलिटी जो है वो हंड्रेड परसेंट है, नाइन्टी नाइन परसेंट है या नाइन्टी फाइव परसेंट है, इस तरह से, है ना। तो न्यूमेरिकल वे में जब हम कोई भी चीज को निकालना चाहते हैं तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, चांस को जब निकालना चाहते हैं तो that is your probability. Alright. अच्छा, तो सर प्रोबेबिलिटी का आंसर क्या परसेंटेज में आता है हमेशा? हाँ, कह सकते हो कि परसेंटेज में आता है। और ये भी आपको ध्यान रखना चाहिए कि कोई भी चीज अगर कहने के लिए तो हम लोग कह देते हैं कि सर इंडिया की जीतने की पॉसिबिलिटी टू हंड्रेड परसेंट है, वो कहने वाली बात है। रियलिटी में अगर देखा जाए तो कोई भी चीज की लाइक प्रोबेबिलिटी चांस होने की हंड्रेड परसेंट से ज्यादा नहीं हो सकती। हंड्रेड परसेंट इसका मतलब सर प्रोबेबिलिटी की मैक्सिमम वैल्यू हंड्रेड परसेंट होगी, यस करेक्ट। और क्या कभी भी ऐसा हो सकता है कि प्रोबेबिलिटी नेगेटिव हो जाए, कि किसी भी चीज के होने या ना होने का जो चांस है वो सर नेगेटिव हो जाए? नो, या तो वो नहीं होगी तो मिनिमम वैल्यू क्या होगी, जीरो होगी। ठीक है, तो प्रोबेबिलिटी आपको क्या बताता है सर, मुझे चांस या पॉसिबिलिटी कोई भी इवेंट के होने या ना होने के बारे में बताता है, और उसकी जो वैल्यू है सर मैक्सिमम हंड्रेड परसेंट हो सकती है, दैट इज वन हो सकती है, क्योंकि हंड्रेड परसेंट का मतलब होता है वन, एंड मिनिमम कितनी हो सकती है सर, जीरो भी हो सकती है। इसीलिए अगर मैं इवेंट को ई ई से रिप्रेजेंट करता हूं तो आई कैन राइट कि probability of an event E, कि किसी भी एक इवेंट ई की होने या ना होने की जो प्रोबेबिलिटी है, पॉसिबिलिटी है, वो किसके बीच में लाई करती है सर, तो वन और जीरो के बीच में लाई करती है। तो ये सबसे पहली चीज आपको ध्यान रखनी है कि प्रोबेबिलिटी होता क्या है और उसका रेंज क्या है। समझ गए? एक्चुअल में सर प्रोबेबिलिटी निकालते कैसे हैं, तो there is a set procedure, एक प्रोसीजर फॉलो करना पड़ता है तभी आप एक चीज की प्रोबेबिलिटी निकाल सकते हैं। और जनरली क्या करते हैं टीचर इस चीज को इग्नोर कर देते हैं, तो बच्चों को अच्छे से नॉलेज नहीं हो पाती। तो मैं आपको अब नेक्स्ट स्लाइड में यही बताता हूँ कि किसी भी चीज के अगर मुझे इवेंट का प्रोबेबिलिटी निकालना है तो उसके लिए प्रोसीजर क्या है। ये प्रोसीजर आपको एग्जाम में पूछा नहीं जाएगा, बट नॉलेज इसकी रहने से क्या होगा, हर तरह के क्वेश्चन में आपको आइडिया रहेगा कि हाँ इस तरह से मुझे प्रोसीड करना है क्वेश्चन। आप कभी भी ब्लैंक फील नहीं करोगे। Random experiment, sample space and event, ये तीन चीज है बहुत इंपॉर्टेंट है। Let us suppose मेरे पास एक डाइस है। अब देखो दोस्तों एक चीज बताता हूँ, इसमें बच्चों को भी कंफ्यूजन रहती है। एक टर्म है डाई और एक टर्म है डाइस, ठीक है। आपको अगर एग्जाम में डाई भी लिखा जाता है ना तो ये क्या है, सिंगुलर फॉर्म है। एक सिंगल अगर आपके पास है तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, डाई, है ना। जैसे लूडो का ये आपका हो गया, मान लीजिए एक, यहाँ दो बना हुआ है, यहाँ तीन बना हुआ है, इस तरह से। तो इसको हम अगर सिंगल ले रहे हैं तो उसको हम डाई वर्ड यूज करते हैं। तो आपको कई बार क्वेश्चन में डाई देखने को मिलेगा, तो ऐसा नहीं सोचने लगा क्योंकि मैंने देखा है बच्चों बच्चे ये सोच लेते हैं सर यहाँ डाइस होना चाहिए था। नो, जब आपके पास एक से ज्यादा होगा, ये प्लूरल फॉर्म है उसका, ठीक है। तो अगर कभी एग्जाम में आपको डाइस लिखा हो तो तब भी आपको समझ आना चाहिए कि क्या बोल रहा है, और डाई भी लिखा है तो इसका मतलब वो भी करेक्ट है। तो मैं क्या निकालना चाहता हूँ कि सर मैं एक बार थ्रो कर रहा हूँ डाइस को, तो क्या प्रोबेबिलिटी है कि टू मुझे देखने को मिलेगा आंसर, ठीक है। सो मैं क्या निकालना चाहता हूँ कि probability of getting two while throwing a dice. एक डाइस को मैं थ्रो कर रहा हूं तो मुझे क्या प्रोबेबिलिटी है कि टू मिल जाएगा, ठीक है। तो इसको निकालने के लिए ना देयर आर सर्टेन प्रोसीजर जो हमें फॉलो करना पड़ेगा। What is the first procedure? तो जिसको बोला जाता है रैंडम एक्सपेरिमेंट, ठीक है। कि आपको प्रोबेबिलिटी निकालने के लिए पहले क्या करना पड़ेगा sir, throwing of the dice, dice को थ्रो करना पड़ेगा। अच्छा, तो सर जब मैं डाइस को थ्रो करूंगा तो आपको क्या दिखेगा, आउटकम्स दिखेंगे कि या तो वन आया तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, आउटकम्स, है ना। तो आपने देखा कि वन भी आ सकता है, टू भी आ सकता है, थ्री भी आ सकता है। तो आप जब डाइस को थ्रो कर रहे हैं या फिर कोई भी रैंडम एक्सपेरिमेंट को कर रहे हैं तो वो कितने तरीके से, टोटल तरीके से हो सकता है, मतलब वन भी आ सकता है, टू भी आ सकता है, थ्री, फोर, फाइव, सिक्स, इसके अलावा नहीं आ सकता ना। तो जितने भी सारे आउटकम्स आपके होंगे उसको हम लोग क्या कहते हैं, सैंपल स्पेस। तो जब भी किसी भी चीज का आप प्रोबेबिलिटी निकालने जाए तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि सैंपल स्पेस आपको पता होना चाहिए। सैंपल स्पेस का मतलब क्या होगा, it will contain all the outcomes, all the possible outcomes यहां पे लिस्टेड होंगे, ठीक है। जैसे सर हमारे केस में जब मैं डाइस को थ्रो करता हूं, एक डाइस को थ्रो कर रहा हूं, तो क्या क्या आपके सैंपल स्पेस बनेंगे, वन आ सकता है, टू आ सकता है, थ्री आ सकता है, फोर आ सकता है, फाइव आ सकता है और सिक्स आ सकता है, ठीक है। तो आपने रैंडम एक्सपेरिमेंट किया, वो पहला स्टेप था, थ्रो किया, देन आपने नोट किया कि सैंपल स्पेसेस क्या क्या है, तो ये आपका सेकंड स्टेप है। नाउ तीसरा स्टेप है कि जो आपकी रिक्वायरमेंट है। इवेंट का मतलब क्या है कि आपकी क्या रिक्वायरमेंट है, ये क्या था, ऑल, ऑल आउटकम्स, ठीक है। और इवेंट आपको क्या हेल्प करता है, फेवरेबल। फेवरेबल का मतलब क्या हुआ कि सर जो मुझे चाहिए, मेरे फेवर में जो मैं पूछ रहा हूं वो आउटकम्स मुझे चाहिए, तो फेवरेबल आउटकम्स का निकालना है, समझे। और उसको हमने इवेंट बोल दिया। जैसे मैं इस इवेंट को नाम देता हूं कि event of getting two while throwing a dice. तो इवेंट में हम हमें क्या चाहिए वो हम डिफाइन करते हैं। सैंपल स्पेस में जितने भी तरीके से कोई चीज हो सकती है वो लिखा जाता है, और इवेंट में हम अपनी जो रिक्वायरमेंट है वो मेंशन करते हैं। आई होप ये तीनों टर्म्स में आपको कोई भी डाउट नहीं होगा। अच्छा सर, तो इवेंट आपको निकालना था तो आपने क्या किया, प्रोबेबिलिटी। अभी मैं आपको डेफिनेशन बताऊंगा, बट इन जनरल आपको बहुत लोगों को ये पता ही होता है कि अगर आपको प्रोबेबिलिटी निकालनी है कि सर टू कितने तरीके से आएगा, तो आप पहले क्या करते हैं, सबसे पहले तो नीचे लिखते हैं कि कितने तरीके से मैक्सिमम ये सारी चीजें हो सकती थी। तो सिक्स वेज है, आपको वन देखने को मिल सकता था, टू देखने को मिल सकता था, अप टिल सिक्स। तो छह तरीके से आपके पास नंबर आ सकते थे अगर आप डाइस को थ्रो करते हो। तो नीचे आप सिक्स लिख देते हो, और आपकी रिक्वायरमेंट क्या है सर, तो मुझे टू लाना था, टू लाना था, तो टू कितना है सर, एक ही बार है, एक ही बार आ सकता है, तो वन लिख दिया। तो ये आपकी प्रोबेबिलिटी हो गई कि प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग टू इज, इसको ऐसे लिखें, ऐसे भी लिख सकते हैं कि probability of getting two while throwing a die that is equal to one by six. Six यहाँ पे टोटल वेज हो गया।
और फेवरेबल ऊपर वाला हो गया कि जो मुझे चाहिए था, समझ गए, ये फेवरेबल वे हो गया। अच्छा, तो आप ये देख रहे हैं कि ये फ्रैक्शन में आंसर आ रहा है और इसी को हम 16.66% भी लिख सकते हैं। तो कई बार एग्जामिनर आपको प्रोबेबिलिटी परसेंटेज में भी लिख के देगा, इसलिए मैंने कहा कि परसेंटेज भी दिया जाएगा, तो ऐसा मत सोचना कि गलत दिया हुआ है, फ्रैक्शन भी सही है और परसेंटेज भी सही है। अच्छा, और इवेंट जो मैंने अभी डिफाइन किया, इवेंट बहुत अलग-अलग तरीके के होते हैं, ठीक है। जो इंपॉर्टेंट दो आपके इवेंट है जो आपके एग्जामिनेशन में पॉसिबल क्वेश्चन आ सकता है, उसके बारे में थोड़ा जान लो। पहला है सर इम्पॉसिबल इवेंट और दूसरा है श्योर इवेंट। ये दोनों इवेंट के बारे में आपको नॉलेज होनी चाहिए। बाकी और भी है म्यूचुअली एक्सक्लूसिव, इक्वली लाइकली, वो सब आपकी रिक्वायरमेंट नहीं है। वो जब आई I Ts वगैरह की प्रिपरेशन करते हैं तब उसमें ज़्यादा हमें उस चीज़ की रिक्वायरमेंट होती है। इम्पॉसिबल इवेंट का नाम से ही आपको पता चल रहा होगा कि ऐसा इवेंट जो हो ही नहीं सकता। तो जैसे हम अपने केस की बात करते हैं कि सर मैंने डाई को थ्रो किया, मेरे आउटकम्स क्या थे 1 2 3 4 5 6। तो मैंने एक ऐसा इवेंट डिफाइन किया कि मुझे बताइए कि क्या प्रोबेबिलिटी है कि मेरा आंसर जीरो आ जाए। जब मैं एक डाई को थ्रो करता हूं तो जीरो आ जाए, तो जीरो आ ही नहीं सकता। तो फेवरेबल वे क्या हो गया सर, जीरो हो गया। तो जीरो ऊपर लिख दिया और टोटल वेज क्या था सिक्स नीचे हो जाएगा, तो आंसर क्या आ गया जीरो। इसका मतलब इम्पॉसिबल इवेंट वो इवेंट होता है जिसकी प्रोबेबिलिटी क्या होती है सर, जीरो हो जाती है। समझ गए? हमने यहाँ पे क्या बोला कि क्या प्रोबेबिलिटी है कि जीरो मुझे दिख जाए, जीरो, या फिर प्रोबेबिलिटी क्या है कि नेगेटिव नंबर मुझे दिख जाए जब मैं डाई को थ्रो करता हूं। तो ये सारे इवेंट्स, अलग-अलग इवेंट डिफाइन किया ना मैंने, ये सारे का आंसर क्या होगा, जीरो होगा, क्योंकि आपके पास नेगेटिव नंबर कभी आ नहीं सकता, जीरो कभी आ नहीं सकता। अच्छा, और दूसरा होता है श्योर इवेंट। तो इससे भी आप समझ गए होंगे श्योर इवेंट का मतलब क्या है कि सर वो होके रहेगा, हंड्रेड परसेंट उसकी प्रोबेबिलिटी है, मतलब उसकी प्रोबेबिलिटी क्या है सर, वन है। तो जैसे डिफाइन करते हैं कि क्या प्रोबेबिलिटी है कि आपका जो आंसर आएगा जब आप थ्रो करते हो डाइस वो लेस देन सेवन होगा, लेस देन सेवन। मैंने ऐसे बोला कि क्या प्रोबेबिलिटी है कि जब आप एक डाई को थ्रो करते हैं तो आपका जो आंसर आएगा ना वो सेवन से कम हो। तो सर इसकी प्रोबेबिलिटी कैसे निकालेंगे, सबसे पहले तो नीचे लिख दो total number of ways which is six, से छह तरीके से आ सकते थे। अब आपको क्या बोला है कि लेस देन सेवन, तो वन भी आपको लेना पड़ेगा, टू भी लेना पड़ेगा, थ्री भी लेना पड़ेगा, फोर भी लेना पड़ेगा, फाइव भी लेना पड़ेगा, सिक्स भी लेना पड़ेगा। मतलब इस बार सर ऊपर जो हम फेवरेबल वे लिखते हैं वो छह तरीके से हो सकते हैं, तो ऊपर भी सिक्स आ जाएगा। What is your answer, six से सिक्स कैंसिल हो गया, वन आ गया, और वन का मतलब क्या है, हंड्रेड परसेंट। तो श्योर इवेंट ऐसा आपको दिया जाएगा कि श्योर इवेंट की प्रोबेबिलिटी हंड्रेड परसेंट होती है, यस और नो, जैसे आता है ना which of the following is true और फॉल्स, तो ये आपको ध्यान रखना है। I hope आपको ये तीन चीजें, random experiment, sample space, event and event के जो दो इंपॉर्टेंट टाइप है वो आपको समझ आया हो। अब हम रेडी है प्रोबेबिलिटी को डिफाइन करने के लिए। तो आइए प्रोबेबिलिटी को डिफाइन करते हैं। तो आपको पता है कि प्रोबेबिलिटी किसी भी एक इवेंट के लिए डिफाइन होती है जिसका आपको प्रोबेबिलिटी निकालना है। तो मैंने ई इवेंट का प्रोबेबिलिटी के लिए डेफिनेशन लिखने वाला हूँ। तो अभी मैंने आपको बताया कि नीचे आप क्या लिखते हैं sir, total number of ways लिखते हैं, क्योंकि पॉसिबिलिटी है ना, तो ये कितने तरीके से हो सकती है वो आप नीचे लिखते हैं। और इसी को हम लोग क्या कह रहे थे अभी, सैंपल स्पेस, इसलिए सैंपल स्पेस को भी पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और ऊपर क्या होगा कि फेवरेबल वेज, फेवरेबल वेज किसका, तो ई इवेंट का, कि ई जिसकी भी प्रोबेबिलिटी निकालना चाहता हूँ वो कितने तरीके से हो सकता है, ठीक है। तो अगर मैं आपको वही सेम एग्जांपल जो अभी हम करके आए हैं उसमें अगर मैं पूछूं कि बताइए कि क्या प्रोबेबिलिटी है कि थ्री आ जाए, जब मैं एक डाई को थ्रो करता हूं तो आप क्या लिखेंगे सर, नीचे सिक्स लिखेंगे, छह तरीके से हो सकता था, और थ्री तो एक ही तरीके से आएगा ना, तो वन बाई सिक्स। प्रोबेबिलिटी की एक ऑड नंबर आपको देखने को मिल जाए, क्या होगा सर, टोटल छह तरीके से देखने को मिलेगा। ऑड नंबर क्या क्या होता है, तो वन, थ्री और फाइव, तो तीन तरीके से आपको फेवरेबल वेज मिल सकते हैं। तो ऊपर आप थ्री लिख लेंगे, इसको आप कैंसिल कर लीजिए तो हाफ आ गया। प्रोबेबिलिटी की प्राइम नंबर हो जाए, प्राइम नंबर हो जाए, आ जाओ, तो प्राइम नंबर क्या क्या होंगे, टू होगा, थ्री होगा, फाइव होगा। तो फेवरेबल इसमें भी क्या है, थ्री है, और टोटल तो आपके छः ही होंगे, तो ये वन बाई टू हो गया। अब देखिए एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बताने वाला हूँ। हमने बोला कि probability of an event E जो है उसको ऊपर सर फेवरेबल होता है, तो let us call this F and total number of ways को टी बोल देते हैं, ठीक है। तो sir probability of event E जो है वो आपका हो गया एफ बाई टी, ठीक है। तो एक इवेंट हम लोग अपने हिसाब से, जैसे इसको मैं एग्जांपल लेके समझाता हूँ, इसको देखिए ध्यान से कि प्रोबेबिलिटी ऑड निकालना था आपको, ठीक है। तो सर आपके सैंपल स्पेस क्या क्या थे, वन थे, टू थे, थ्री, फोर, फाइव और सिक्स। ध्यान देना, बहुत इंपॉर्टेंट चीज बताने वाला हूँ, इसका काम बहुत बार आएगा। तो सर आप जो निकालने वाले थे ऑड नंबर निकालने वाले थे, तो ऑड नंबर कौन कौन है, वन है, थ्री है और फाइव है, ठीक है। तो बच क्या गया सर, टू बच गया, फोर बच गया, सिक्स बच गया। मतलब जो मुझे निकालना था इवेंट वो क्या क्या था सर, वो वन, थ्री और फाइव था, ठीक है। और उसके अलावा जो बच जाता है उसको लिखा जाता है ई बार, इसके ऊपर एक लाइन लगा दी जाती है तो बार बोलते हैं उसको, कॉम्प्लीमेंट, ठीक है, कि उसके अलावा जो बच गया ना वो आप देखो। तो सर वो क्या है सर, टू है, फोर है और सिक्स है, ठीक है। और क्या आपको ये नहीं लगता कि जो भी मैं इवेंट निकालना चाहता हूँ, जब भी मैं कोई एक इवेंट निकालना चाहूंगा तो उसका कोई कॉम्प्लीमेंट एग्जिस्ट करेगा, है ना। या तो अगर मैं सारी चीजें कर लेता हूं तो कॉम्प्लीमेंट नहीं बचेगा, जीरो हो जाएगा। अगर लेकिन उसमें से कुछ ही चीजों को मैं सेलेक्ट कर रहा हूं तो एक कॉम्प्लीमेंट हमेशा बचेगा। और उन दोनों को अगर हम लोग ऐड कर लें, सारे नंबर्स को अगर हम लोग देख लें कि वन थ्री फाइव था, यहाँ टू फोर सिक्स अगर कर दें तो सैंपल स्पेस बन जाता है ना। हाँ सर ये तो बन जाता है, ठीक है। जहां पे ये ई और ये क्या है सर, ये कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट है, ये एक इवेंट है, इसको ध्यान रखिएगा, कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट। इसका बहुत ज्यादा काम होता है प्रोबेबिलिटी निकालने के काम, ठीक है। कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट का मतलब क्या हुआ, जो भी आप इवेंट निकालना चाहते हैं वो तो आपका ठीक है, वो आपने लिस्ट डाउन कर लिया, लेकिन उसके अलावा जो चीज बच गई उसको हम लोग क्या बोलेंगे, उस इवेंट का कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट, ठीक है। अच्छा, तो अगर मैं आपसे पूछूं कि सर ये बताओ मुझे कि प्रोबेबिलिटी क्या होगी complement, that is E bar की क्या होगी, ठीक है। तो सर इसमें भी आप क्या करोगे, टोटल वेज लिखोगे और जो ई का फेवरेबल था, फेवरेबल था उसको आप माइनस कर दो, उसके अलावा जो बचेगा मतलब टोटल से सर फेवरेबल वाले माइनस कर दें तो मिल जाएगा, कह सकता हूँ ना, क्योंकि देखो टोटल में आपको मैंने दिखा दिया है कि ये आपका फेवरेबल था, ठीक है, तो ये जो बाकी है इसको कैसे लिख सकता हूँ, total that is total sample space minus favourable, ऐसे लिखा जा सकता है ना, तो वही मैंने लिखा। और इसी को अगर हम सेपरेट कर लें तो वन, देखो टी से टी कैंसिल होगा तो वन आएगा और ये एफ बाई टी हो गया, ठीक है। और यहाँ से मुझे क्या मिला, one minus what is this, ये क्या है सर, तो ये है सर कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट, सॉरी ये है इवेंट आपका ई वाला, तो ये लिख सकते हैं। तो आपको देखो एक बहुत इंपॉर्टेंट रिलेशन मिल गया है, probability of a complementary event, कि जिस भी इवेंट का आप निकालना चाहते थे उसका जो आपका ऑपोजिट वाला इवेंट होगा ना, ऑपोजिट का मतलब कि सर टोटल से जो भी फेवरेबल है उसको माइनस कर दो, तो वो क्या होता है sir, one which is total probability, total probability किसी भी चीज की वन ही होगी, माइनस क्या करें उस इवेंट की प्रोबेबिलिटी जिसका कॉम्प्लीमेंट आपको निकालना है, समझ गए। और जब भी आपको किसी भी चीज का कॉम्प्लीमेंट निकालना है, किसी भी इवेंट का कॉम्प्लीमेंट निकालना है, तो क्या करना पड़ेगा, वन जो है टोटल प्रोबेबिलिटी उससे क्या कीजिए, जो इवेंट आप डिफाइन कर रहे हो उसकी प्रोबेबिलिटी को माइनस कर दो। अच्छा सर, इसका मतलब ये था सर, आप ये कहना चाह रहे हैं कि अगर मुझे ऑड नंबर का निकालना होता तो मैं ऐसे भी कर सकता था कि one minus probability of even number, क्योंकि आपके पास सैंपल स्पेस में छह नंबर थे, उसमें से सारे ऑड आपने पिक कर लिए हैं, तो बचा क्या, इवन नंबर बचा। तो हाँ, आप ये कर सकते थे कि प्रोबेबिलिटी ऑफ ऑड इवन निकालने के लिए आप one minus probability of even भी कर सकते थे। करके देख लो, one minus probability of even क्या होगा सर, तो इवन तीन तरीके से हो सकता है, तो थ्री डिवाइडेड बाई सिक्स, ये आपका कैंसिल होके हाफ आ गया, one minus half is again half, देखो दोनों का आंसर सेम है, ठीक है। तो कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट डिफाइन करना बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ये पता होना चाहिए किसी भी इवेंट का कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट क्या होगा, समझ गए। तो जैसे देखो एक एग्जांपल देता हूं कि ये इसी का ही एग्जांपल ले लेते हैं कि कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट की थ्री आ जाए, थ्री आ जाए, इसका कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट क्या होगा कि अदर देन थ्री, थ्री नहीं आए, ठीक है, तो वो कितने तरीके से होगा, तो ऑब्वियस सी बात है कि सर वो फाइव बाई सिक्स होगा, क्योंकि थ्री अगर नहीं आ रहा है तो क्या होगा, one two four five and six आने वाला है, तो पांच तरीके से आ सकता है, टोटल ये है। और इन दोनों को देखो आप ऐड करो, ठीक है, तो आपको क्या मिलेगा, वन मिलेगा। और यहाँ पे भी वही चीज़ हो रही है कि probability of an event plus probability the of complement of the event that is equal to one. ये ध्यान रखना बहुत काम आने वाला है। अब बोले कि सर कहाँ पे काम आने वाला है, कई बार क्या होगा ना कि जब आप किसी भी चीज़ की प्रोबेबिलिटी निकालना चाहते हो वो बहुत लंबा है, बहुत लंबा चलना पड़ेगा आपको, बहुत लंबा प्रोसीजर हो जाएगा। तो उस केस में हम क्या करते हैं, कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट डिफाइन करने की कोशिश करते हैं। आगे जब क्वेश्चन करेंगे तो आपको और अच्छे से आइडिया लगेगा, बट इस चीज़ को आपको बहुत ध्यान से याद रखना है। I hope this is clear to each and every one of you. Now let's talk about calculating sample spaces, क्योंकि सैंपल स्पेस निकालना भी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये सीखना पड़ेगा। एक करके डिफरेंट केसेस का एग्जाम्पल लेता हूँ। पहला मैं लेता हूँ टॉसिंग ऑफ कॉइन।
सिंगल कॉइन, डबल कॉइन, तीन कॉइन आ जाएंगे तो कैसे कैसे होगा। देखो पहला केस ले रहा हूँ सिंगल कॉइन, और सैंपल स्पेस क्या होता था कि जो भी आपके पॉसिबल आउटकम आपको देखने को मिलेंगे, तो क्या क्या देखने को मिलेगा, हेड देखने को मिलेगा और टेल देखने को मिलेगा। बहुत अच्छी बात है। अगर दो कॉइन होंगे, टू कॉइन्स, टू कॉइन्स के लिए क्या करो, आप पहले वाले पे फिक्स कर लो कि एक बार हेड को रखते हैं, देखते हैं कि दूसरे में क्या क्या आ सकता है, ऐसे तब आपको कंफ्यूजन नहीं होगा, जल्दी जल्दी निकाल पाओगे। तो मैंने क्या किया, पहले पे हेड फिक्स कर लिया, तो दूसरे पे क्या आ सकता है, हेड भी आ सकता है। अगर पहले पे हेड फिक्स किया तो दूसरे पे टेल आ सकता है। Then head का तो यही हो गया, पहले पे हेड आएगा तो दो तरीके से आपका दूसरे में आ सकता था, या तो हेड या टेल, तो वो खत्म हो गया। अब पहले पे हम टेल को ले लेते हैं तो क्या आ सकता है, हेड आ सकता है या फिर टेल और टेल आ सकता है। तो ये आपके सैंपल स्पेस हो गए। अच्छा, अब ये कैसे पता चलेगा सर कि यही चार बनेंगे? तो मैंने आपको Permutation Combination में सिखाया है, आप देखिए कि आपको वर्क कहाँ से कहाँ तक खत्म करना है। तो दो कॉइन को टॉस करने थे, दो कॉइन को टॉस करने थे। तो सर पहला कॉइन है फर्स्ट कॉइन, और उसके बाद सेकंड कॉइन मान लो, ठीक है। तो दो सब वर्क है, sub work number one and sub work number two. यहाँ से आप स्टार्ट करोगे, ठीक है, और यहाँ पे आके एंड हो जाएगा काम आपका, है ना। तब आपको ये पता चल जाएगा कि कितने तरीके से आपने कॉइन को टॉस किया। देखो जब मैं पहले कॉइन पे आऊंगा और बोलूंगा कि इसके कितने आउटकम्स हैं, कितने तरीके से आप कर सकते हो, तो दो तरीके से आंसर आएगा, टू। क्या आपका काम खत्म हुआ? नहीं, क्योंकि अभी आपको दूसरा कॉइन भी टॉस करना है, दो कॉइन को टॉस करना था, आपने दूसरे कॉइन को भी किया, ये भी दो तरीके से आउटकम देता है, और अब आके आपका काम खत्म हो गया। तो सर आपको पहला भी करना पड़ा, दूसरा भी करना पड़ा, और दोनों आपको करने पड़ेंगे। ऐसा नहीं है कि आप पहला करके छोड़ दोगे तब आपका एक ही कॉइन टॉस होगा, मुझे दोनों कॉइन को टॉस करना पड़ेगा। तो फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग क्या कहती थी कि अगर ऐसा होगा कि दो काम आपको साथ में करने हैं तो बीच में मल्टीप्लाई लगा दो, तो आंसर कितने आने चाहिए, चार आने चाहिए। फोर वेज में आपको आउटकम देखने को मिलेगा, देखो चार देखने को मिल गए, ठीक है। अच्छा सर तीन कॉइन अगर करेंगे तो आ जाओ, पहले कॉइन के लिए क्या होगा सर, पहले कॉइन के लिए दो वेज, सेकंड कॉइन के लिए भी दो वेज, और थर्ड कॉइन के लिए भी क्या होगा, दो वेज। सबको मल्टीप्लाई कर दो तभी आपका तीन कॉइन स्टार्ट से एंड तक पहुंच पाएगा। तो टोटल वेज कितने हो गए, एट वेज, ठीक है। तो I hope आप लोग चार कॉइन पांच कॉइन्स उसके लिए निकाल लेंगे, ठीक है। तो ये दो कॉइन्स के लिए मैंने आपको सैंपल स्पेस दिखेगा क्या क्या वो बता, ठीक है। अच्छा तीसरा सर, अगर तीन कॉइन्स होंगे तो क्या करें, तो एट आपके सैंपल स्पेस बनेंगे, वो आपको दिखा दिया है। आ जाओ लिस्ट डाउन करते हैं कि कैसे कैसे होगा। देखो पहले वाले पे हेड फिक्स करते हैं, पहले वाले पे हेड फिक्स किया और देखो आगे कैसे प्रोसीड करेंगे। सेकंड वाले पे हेड आ सकता है, पहले वाले पे हेड है तो सेकंड वाले पे टेल आ सकता है, ऑलराइट। पहले वाले पे हेड था, सेकंड पे हेड है, तीसरा भी क्या हो सकता है, हेड हो सकता है।
या फिर सर स्टार्टिंग के दो अगर हेड हैं तो तीसरा टेल भी हो सकता है। ये हो गया। स्टार्टिंग के दो को मैंने हेड हेड लिया तो एक बार तीसरा जो है हेड आ सकता है या टेल आ सकता है। बहुत अच्छी बात है। फिर और देखो, पहले वाले को हेड ही रखा, सेकंड वाले को टेल ले लिया मैंने, तो इसमें थर्ड वाला एक बार हेड आ सकता है, फिर यहाँ पे टेल ले लिया तो ये भी टेल आ सकता है। ऐसा होगा। मतलब आप क्या करोगे ना, दो को इस बार फिक्स कर लो, दो को कि दोनों हेड आ जाए, जैसे दोनों हेड आ जाए, एक हेड आ जाए एक टेल आ जाए, तो तीसरा क्या आएगा, हेड आ सकता है या टेल आ सकता है। इस तरह से करने की कोशिश कर रहे हैं दो के हेल्प से। अच्छा, तीसरा क्या हो सकता है सर कि पहला टेल आ जाए, हेड आ जाए ये, तो ये हेड आ सकता है या ये टेल आ सकता है, ये बन गया। एंड सर दोनों टेल आ जाएंगे स्टार्टिंग वाले, तो ये हेड आ सकता है या फिर ये दोनों टेल हो गए तो ये भी टेल आ जाएगा। हो गया आंसर। देखो मैंने किया क्या, कैसे इसको जल्दी से लिखा। आपको दो वाला बहुत सिंपल लगेगा। आपने क्या किया, पहले दो को आपने एक बार हेड हेड लेके देख लिया दोनों केस में और देखा कि तीसरा वाला क्या क्या बनता है। दो केसेस बनेंगे हेड या टेल। फिर आपने एच टी ले लिया स्टार्टिंग के दो को, then आपने देखा, then आपने टी एच को ले लिया स्टार्टिंग के दो को, क्योंकि दो का हेड आपको दो अगर टॉस करना है तो उसके तो आउटकम्स पता है ना, तो वो फटाफट से लिख लिया हमने हेड और टेल। और लास्ट में फिर क्या किया, स्टार्टिंग के दो को टेल टेल ले लिया and we listed out like this. इस तरह से क्या होगा, आपको कभी भी कंफ्यूजन नहीं होगा, तुरंत आप निकाल सकते हैं। अगर दो के लिए आएगा तो पहले वाले को फिक्स करें, तीन के लिए आएगा तो पहले दो को फिक्स कर लो, और आपको पता है कि दो कॉइन्स के लिए कितने अलग अलग होते हैं, head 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 tail tail head tail tail, इस तरह से। ठीक है, समझ गए। तो एग्जाम में आपके तीन कॉइन्स तक मैक्सिमम रहेगा, तो ये हो गया। आपको अगर चार कॉइन्स का बनाना है तो वही तरीका लगाइए और देखिएगा कि सोलह केसेस आपके बनेंगे। नाउ जो दूसरी चीज है वो आपकी क्या है सर, डाई थ्रोइंग। डाई को थ्रो करना है। मैं पहला केस लेके चल रहा हूँ, सिंगल डाई, सिंगल डाई को थ्रो करने वाले हैं आप। तो क्या क्या आएगा सर, तो वन आएगा, टू आएगा, थ्री आएगा, फोर आएगा, फाइव आएगा, सिक्स आएगा। मैं जानता हूँ आप लोगों को ये सारी चीज़ें आती होंगी, मुझे भी आती है, मैं इसलिए बता रहा हूँ कि आपको बस आपके आंखों के आगे से एक बार चला जाए, ठीक है, रिविजन हो जाएगा आप लोगों का, बोर मत फील करना। ये छः तरीके हो गए, होना भी चाहिए था छः तरीका। सर दो डाइस को मुझे थ्रो करना है, टू डाइस, ठीक है, आ जाओ देखो क्या होगा सर, जब मैं पहले डाइस को थ्रो करूंगा और ये सेकंड डाइस को थ्रो करूंगा, डाइस को थ्रो करने वाला हूँ, ठीक है। I hope मैं अपने ऊपर नहीं लिख रहा हूँ, एक सेकंड चेक कर लूँ, यस। तो जब मैं पहले डाइस पे जाऊंगा, यहाँ से स्टार्ट होगा काम, लेकिन पहले के बाद ही खत्म हो जाएगा नो, सेकंड जब तक मैं थ्रो नहीं करूंगा तब तक मेरा काम खत्म नहीं होगा, मतलब मुझे दोनों काम करने पड़ेंगे। तो ये सर छह तरीके से आउटकम देता है, ये भी छह तरीके से आउटकम देता है, तो दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तभी फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग कहते हैं कि टोटल नंबर ऑफ वेज पता चलेगा, मतलब इसमें छत्तीस वे आने वाले हैं, छत्तीस तरीके आने वाले हैं, ठीक है। अच्छा, तो सर तीन डाइस के लिए कितना होगा, तो ऑब्वियस सी बात है, आप बताइए क्या होगा, टू हंड्रेड सिक्सटीन हो जाएगा, क्योंकि six into six into six, thirty six into six is two hundred sixteen ways. Sir चार के लिए क्या होगा, सिक्स की पावर फोर, है ना, एंड सो ऑन।
समझ गए? यही आपको दो टाइप ध्यान से याद रखना है, इसलिए मैं इसको बता रहा हूँ अच्छे से। अच्छा, दो डाइस के लिए देखो, दो डाइस के ऊपर क्वेश्चन आते हैं, तो इसके मैं आउटकम यहाँ पे लिस्ट डाउन कर रहा हूँ, शॉर्ट में ही लिस्ट डाउन कर रहा हूँ, आप लोग पूरा एक कॉपी में लिख लीजिएगा जहाँ पे नोट्स बना रहे हैं आप लोग। कि पहले में एक बार क्या करते हैं, वन को फिक्स कर देते हैं, तो सेकंड क्या हो सकता है सर, वन हो सकता है, पहले में वन को फिक्स किया तो टू हो सकता है, then ये वन है तो ये थ्री हो सकता है, फोर हो सकता है, फाइव हो सकता है, और सर ये वन है तो सिक्स भी हो सकता है। ठीक है, ऐसे ही आप क्या करोगे, फर्स्ट वाले में टू को फिक्स कर लो, वन आएगा, टू टू हो सकता है, टू थ्री हो सकता है, ऐसे कर करके सर ये टू सिक्स हो सकता है। लाइकवाइज थ्री वन है ना, थ्री टू, ऐसे कर करके आपको यहाँ पे भी क्या देखने को मिलेगा, थ्री सिक्स, फिर फोर वन होगा, ऐसे करके आप सारे निकाल लेना तो आपको दिख जाएंगे छत्तीस वेज। ठीक है, तो ये आपके हो गए कि कैलकुलेटिंग सैंपल स्पेस। मैं याद नहीं करवाना चाहता कि आपको ये बोल दूं कि सर दो डाइस होगा तो सिक्स स्क्वायर कर लो, नो, एक्चुअल में होता क्या है, फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग, वो हमने सीख रखा है, तो ये तुरंत तुरंत हम लोग, एल्स तो क्या होगा कि मुझे तो समझ आ जाएगा, आपको बस याद करवा दूंगा और फिर आप लोग मन में वही गाना गाएंगे कि मैं गिरा हो या बंदा जमा नीच बलिए। आ जाइए क्वेश्चंस को देखते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है आपका, Harpreet tosses two different coins simultaneously, say one is rupee one and other is rupee two, what is the probability that he gets at least one head? At least one head मिले, क्या प्रोबेबिलिटी है? तो देखो आप इसको ऐसे भी कर सकते हो लिस्ट डाउन करके कि सैंपल स्पेस क्या क्या होंगे, दोनों हेड हो जाए, पहला हेड हो जाए, दूसरा टेल हो जाए, फिर ये टेल हो जाए, ये हेड हो जाए, ठीक है ना, ये कॉमन ही है बीच में, तो टेल हेड हो जाए या फिर दोनों टेल टेल हो जाए, ये चार आपके केसेस, ठीक है, ये सैंपल स्पेस था। आपको क्या चाहिए, at least one head. At least one head का मतलब कि एक हेड से भी काम चल जाएगा और दो हेड भी होने चाहिए, क्योंकि एटलीस्ट का मतलब होता है मिनिमम वन, मैक्सिमम जहां तक जा सकते हो, तो मैक्सिमम दो ही जा सकते हैं क्योंकि दो ही बार आप टॉस कर रहे हो। तो आपको ये भी चाहिए, ये भी चाहिए और ये भी चाहिए, मतलब एक दो तीन, फेवरेबल तीन है, फेवरेबल तीन हो गया, टोटल कितने हैं चार, तो आपने आंसर क्या कर दिया कि एटलीस्ट वन हेड का आंसर क्या आ गया आपका, थ्री बाई फोर आ गया, ठीक है। लेकिन इसको ना हम कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट से भी सोच सकते हैं। आप देखो ऐसे कि जब भी मैं दो कॉइन को टॉस करूंगा, ठीक है, आपको हेड के बारे में पूछा ना कि एटलीस्ट वन हेड, तो हेड कितने तरीके से आंसर आ सकता है हेड का? तो सर हेड जीरो हो सकते हैं, जैसे देखो यहाँ पे दोनों टेल आ जाएंगे तो हेड जीरो हो सकता है। अच्छा, हेड एक हो सकता है, देखो यहाँ पे एक है, यहाँ पे भी एक है, और या तो हेड सर दोनों के दोनों हेड हो सकते हैं, यही तीन पॉसिबल केस है। अच्छा, अगर तीन कॉइन होते, मान लो तीन कॉइन होते तो क्या क्या पॉसिबल केसेस बनते? सर जीरो हेड हो जाए, एक हेड हो जाए, दो हो जाए और तीन हो जाए। चार होगा तो क्या होगा, जीरो वन टू थ्री और चारों के चारों, है ना। टेल्स के लिए भी ऐसा ही होगा कि टेल्स का अगर देखा जाए तो टेल जीरो हो सकता है, वन हो सकता है, टू हो सकता है। सिमिलरली थ्री कॉइन में भी, फोर कॉइन्स में भी, है ना, ये चीज आपको पता है। तो मुझे इस बार क्या पूछा गया, एटलीस्ट वन हेड, कि मिनिमम वन हेड होना चाहिए, मतलब वन हेड भी चाहिए आपको और टू हेड भी चाहिए। तो ये दोनों का अलग अलग से निकालना पड़ेगा, लेंदी हो जाएगा, मुझे काउंट करना पड़ेगा। नो डाउट ये तो सिंपल सा था, आपने काउंट कर लिया, लेकिन अगर मान लीजिए चार कॉइन या पांच कॉइन दे देगा तो डिफिकल्ट हो जाएगा ना। तो उस केस में क्या कर सकते हैं, हम एक इवेंट का निकाल लेते हैं कि जीरो हेड की निकाल लेते हैं। जीरो हेड का वन से माइनस कर देंगे तो हो जाएगा। कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट यही है कि आपको इन सबको ऐड करने से सैंपल स्पेस मिलता है ना, मैंने आपको पहले ही बताया हुआ है, सेकंड स्लाइड में बताया था। इसका मतलब अगर इसका निकालने दिया जाए सर तो वन से आप क्या कीजिए, इसको माइनस कर दीजिए, जीरो हेड वाले को माइनस कर दीजिए। आ जाओ करें उससे, one minus zero head, zero head का मतलब दोनों टेल्स आएंगे, दोनों टेल्स सर एक ही बार आ सकता है, तो ये वन लिख दिया मैंने, फेवरेबल वन हो गया। टोटल कितना है, चार तरीके, क्योंकि दो कॉइन को टॉस कर रहे थे, तो आंसर क्या हो गया, थ्री बाई फोर। इस तरीके से क्या होगा ना, आपको ये लिखने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, स्टार्टिंग में पढ़ सकती है बट बाद में आप देखोगे इसको अवॉइड भी किया जा सकता है, समझ गए। चलिए आ जाइए। अच्छा, इसमें मान लो कि एटलीस्ट एटमोस्ट करके भी क्वेश्चन आता है, तो एक बार एटमोस्ट वाला भी क्वेश्चन बता देता हूँ कि मान लो सर एटमोस्ट वन हेड आ जाए, एटमोस्ट मैक्सिमम एक हेड आ जाए, इसका मतलब क्या है सर, क्या क्या केस पूछ रहा है कि मैक्सिमम एक हो जाए, मिनिमम जीरो भी चलेगा। तो इस बार सर जीरो, देखो इसको हटा देते हैं, इस बार सर हेड जो आपके अलग अलग केसेस बन रहे थे इन सबको ऐड करने से सैंपल स्पेस बनता था, वो तो हमें पता लग गया। अब आपको पूछा क्या है जीरो और वन का, तो जीरो का भी पूछा है वन का भी पूछा है, तो दोनों को सेपरेट सेपरेट निकालने से अच्छा क्या कर सकते हैं कि आप वन माइनस कर दो दोनों हेड को, दो हेड वाले को माइनस कर दो, है ना। तो दो हेड वाला एक ही बार आ सकता है, तो that is one divided by total कितने हैं चार, आंसर कितना हो गया थ्री बाई फोर, ये आपका आंसर हो गया, ठीक है। अच्छा मान लो कि पूछा जाए ऐसे एटमोस्ट टू हेड, दो हेड का बताओ ये, ठीक है, कि मैक्सिमम दो हेड तक जा सकता है, तो दो हो सकता है मैक्सिमम, वन भी हो सकता है और जीरो भी हो सकता है। तो सर इस केस में तो जो तीनों के तीनों पॉसिबल केसेस थे सभी आ गए, है ना, सभी आ गए, मतलब सारा का सारा सैंपल स्पेस आ सकता है। तो ये कौन सा इवेंट है सर, ये श्योर इवेंट है, इसकी प्रोबेबिलिटी वन ही होगी, क्योंकि हेड जीरो हो सकता था वो भी इसमें है, वन हो सकता था वो भी है, टू है वो भी है, मतलब आप ये बोल सकते थे कि फोर बाई फोर होगा तो that is one. तो ये एक श्योर इवेंट का एग्जाम्पल हो गया। इस तरह से क्वेश्चन आएंगे आपके एग्जाम में। आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन, देखो यहाँ पे क्या दिया हुआ है, a coin is tossed thrice, तीन बार आपने कॉइन को टॉस किया। अब एक चीज इस क्वेश्चन को बताने से पहले इन जनरल जैसे दो कॉइन या तीन कॉइन का रहता है ना, तो बच्चे क्या करते हैं सैंपल स्पेस नोट भी कर लेते हैं कई बार, तो उससे भी बन जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जैसे जैसे नंबर ऑफ कॉइन्स बढ़ते जाएंगे ना तो आपको दिक्कत होगी। इसके लिए जो अभी चीज एक बार मैं स्टार्टिंग में यहाँ पे बताता हूँ वो आप समझना, फिर क्वेश्चन में आपको दिक्कत नहीं होगी। देखो जब मैं फर्स्ट टॉस कर रहा हूँ, फर्स्ट टॉस कर रहा हूँ तो आपको हेड की प्रोबेबिलिटी अगर मैं पूछूं कि हेड की प्रोबेबिलिटी बताओ और टेल की प्रोबेबिलिटी बताओ, तो आप क्या बोलोगे सर आंसर क्या होगा, यहाँ पे हाफ होगा, या तो हेड आ सकता है या टेल आ सकता है, तो हाफ ही है यहाँ पे भी। जब मैं सेकंड टॉस कर रहा हूँ उस टॉस के दौरान, उस टॉस के दौरान अगर मैं पूछूं कि हेड की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी तो वहां पे भी हाफ ही होगी, क्योंकि या तो हेड आ सकता है या टेल आ सकता है, और टेल की भी क्या होगी, सेम होगी। थर्ड टॉस में भी सेम ही होगा, फोर्थ में भी सेम होगा। आप उस पर्टिकुलर पे जाओगे तो हेड की हाफ मिलेगी, टेल की हाफ मिलेगी, यहाँ पे हाफ, यहाँ पे हाफ, इस तरह से। ये आपको ध्यान रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। कैसे काम आएगा ये तो अभी बता रहा हूँ। देखो इस क्वेश्चन को देखते हैं, हमें क्या बोला है, a coin is tossed thrice. Coin को हमने तीन बार किया और आउटकम्स को हम रिकॉर्ड कर रहे हैं, सैंपल स्पेस हमने नोट कर लिया। What will be the expectation, expectation मतलब chances, possibility, that is probability पूछ रहा है आपको, उसने टर्म दूसरा यूज कर लिया है। Probability of exactly two head, exactly मतलब बस दो ही हेड चाहिए आप, ऐसा नहीं कि एक हेड नहीं। तो देखो हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, तीन लाइक कॉइन को टॉस कर रहे हैं, तो क्या यहाँ पे कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट यूज करना चाहिए? तो आ जाओ देखो, हेड मेरे पास कितने तरीके से आ सकते हैं, तो या तो सर जीरो हेड आ जाएगा, वन हेड आ जाएगा, टू होगा, थ्री होगा, क्योंकि मैक्सिमम तीन कर रहे हैं तो मैक्सिमम तीन तक आ सकता है। ये आपके केस थे। आपको पूछा क्या एग्जैक्टली टू, मतलब मुझे एक ही इवेंट का पूछा जा रहा है। तो अगर इस केस में, क्योंकि बच्चों को डाउट रहता है कि कब सर हम कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट यूज करेंगे, तो इसमें मत करो, क्योंकि आपको एक का ही पूछा है, सिंगल आसान होगा रैदर देन आपके तीनों का लाइक निकालना पड़ेगा, जीरो का भी, वन का भी, थ्री का भी। तो इसमें आप कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट लगा के फायदा नहीं होगा, इसमें बस दो ही हेड का काम करो। अब देखो कैसे कर सकते हैं, तो दो हेड कैसे हो जाएगा सर, तीन आपको टॉस करने हैं, ठीक है। इसका दूसरा तरीका भी बताऊंगा, एक जनरल तरीका देख लो। ऐसे कर सकते हो कि स्टार्टिंग के दो हेड हो जाए तो तीसरा टेल हो जाएगा। सर पहला वाला हेड बीच में टेल ले लेते हैं, यहाँ हेड आ जाए, या फिर पहला टेल हो जाए, ये हेड और ये हेड, ठीक है। अब देखो आपके पास सर तीन केसेस आ गए ना, मतलब दो हेड भी निकालना है अगर तो वो तीन केसेस आए, लेकिन जो टॉसिंग ऑफ कॉइन वाला है ना, उसमें आप एक चीज देखोगे कि हर एक स्टेप पे it is half, और हाफ आप आइडेंटिफाई नहीं कर पाते हो कि वो हेड की है या टेल की है, है ना। तो अगर मैं इस वाले में पूछूं कि पहले में हेड कितने तरीके से आएगा तो हाफ। क्या मेरा वर्क खत्म हुआ? Fundamental principle of counting will be like हर जगह लगेगा। वर्क स्टार्ट हो गया यहाँ से, पहला कॉइन आपने टॉस किया, हेड आया, उसकी प्रोबेबिलिटी हाफ लिखी, लेकिन काम खत्म नहीं हुआ, आपको दूसरा भी करना है, तीसरा भी करना है। तो दूसरे पे भी हेड चाहिए तो उसकी भी हाफ है, तीसरे पे टेल चाहिए तो उसकी भी हाफ है, मतलब इस इवेंट की हाफ होगी। तो क्या इसकी भी वन बाई एट ही होगी? हाँ। इसकी भी वन बाई एट ही होगी? हाँ, ठीक है ना। तो मतलब कॉइन के केस में, स्पेसिफिक केस में अगर आपके पास मल्टीपल केसेस आ जाते हैं इस तरह से, तो आप एक केस का निकाल लो, वो जो आंसर होगा ना उसको क्या कर सकते हो, कितने केसेस हैं, एक दो तीन, आप एक का निकाल लीजिए वन बाई एट, उसको थ्री से मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपका आंसर थ्री बाई एट आ जाएगा, and that is your correct answer. इसमें आंसर नन ऑफ these हो जाएगा। समझ गए? अच्छा सर यहाँ पे तो आपने इसको लिख के किया, ये मुझे लिखने की जरूरत है ना, आप इसको भी अवॉइड कर सकते हो, ये भी लिखने की जरूरत नहीं है सच बताऊं तो। आप बस क्या करो, एक केस देख लो कि मुझे किस तरह से चाहिए, दो हेड चाहिए एक टेल चाहिए, तो दो हेड का मतलब पहला हेड ले लो, दूसरा भी हेड ले लो और तीसरा टेल लोगे तो उसकी प्रोबेबिलिटी भी हाफ ही है। मतलब सर अगर मैं देखूं इन जनरल एक केस की बात करूं कि पहला हेड आ जाए, दूसरा हेड आ जाए, तीसरा टेल आ जाए, तो वो वन बाई एट होता है। अच्छा, और तीन आपके पास टॉस थे ना, तीन टॉस में से आप कितना हेड चाहते हो, दो हेड चाहते हो, तो out of three I want to select two heads, तो वो थ्री सी टू वेज में होगा, ठीक है। Combination लगा दिया कि तीन टॉस है उसमें से दो आपको हेड चाहिए, तीन हेड, तीन हेड हो सकते थे, उसमें से मुझे दो ही हेड चाहिए, तो that is three C two, three C two का मतलब होता है three C one, that is three. मतलब ऐसे तीन केसेस होंगे जब आपको दो हेड मिलेंगे, और वही मुझे निकालना था, तो मैंने एक का निकाल लिया है, उसको क्या करेंगे थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे तो उससे भी आ जाएगा। इससे क्या होगा, मुझे ये सब लिखने की जरूरत नहीं होगी, लेकिन अगर आपको लिख के करना है, आप बिगिनर हैं तो आप लिख के कीजिए, तब आपको क्लैरिटी धीरे धीरे आएगी। लेकिन आप एग्जाम में जब आप लेवल प्रो बन जाओगे तो आप इस तरह से करोगे, समझ गए। एग्जाम अप्रोच भी इंपॉर्टेंट है। अच्छा, इस वाले क्वेश्चन को देखिए, बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। पहले क्वांटिटी टू को देखते हैं। देखो, a coin is tossed three times, तीन बार टॉस किया, probability of getting head and tail alternately. देखो कैसे हो सकता है, टोटल नंबर ऑफ वेज तो एट है सर, ऑल्टरनेटली चाहिए तो आप देखो पहले हेड ले लेते हैं, सेकंड में टेल आ जाएगा, तीसरे में हेड आना पड़ेगा, ये एक केस हो गया। अच्छा, पहले में टेल ले लो तो सेकंड में हेड आएगा और तीसरे में फिर से टेल आ जाएगा, यही एक और केस है। इसके अलावा और कोई है क्या? नहीं है। मतलब टोटल आठ केसेस में दो ही केस ऐसे हैं जहाँ पे ऑल्टरनेट बन सकता है, मतलब ये आंसर क्या हो गया, two by eight, that is one by four. तो इसका आंसर वन बाई फोर हो गया। वन उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिएगा। देखो क्या हुआ, एन अनबायस्ड कॉइन कॉइन को टॉस किया तीन बार, ठीक है। If the third toss gets head, तब जो आप ये कर रहे हो ना, इसमें तीसरा वाला हेड आपको बता दिया है उसने। इस बार इसकी प्रोबेबिलिटी आपको सोचनी नहीं है, वो खुद ही हेड है, वो बोल दिया है। ऐसा नहीं लिखोगे कि इसकी प्रोबेबिलिटी हाफ है, क्योंकि वो तो क्या था जब आप सोच रहे थे कि होगा या नहीं होगा, यहाँ पे इस बार आ चुका है तो वो श्योर इवेंट है, तो इसकी प्रोबेबिलिटी क्या है, वन है। ये अब वन हो चुकी है क्योंकि श्योरिटी के साथ कह पा रहे हो कि तीसरा तो हेड ही होगा, समझे, इसकी प्रोबेबिलिटी वन है। अब आपको क्या पूछा है कि what is the probability of getting at least one more head, और एक हेड आपको मिल जाए उसकी क्या प्रोबेबिलिटी है। तो दो प्लेसेस बचे हैं, ठीक है, आपको एक और हेड चाहिए, तो क्या हो सकता है कि या तो सर एक और हेड मिल जाए, मतलब एक तो था ही पहले से, या तो एक मिल जाए इन दोनों पोजीशन पे, या दोनों के दोनों मिल जाए, है ना। तो सर दो प्लेसेस में, दो ही प्लेसेस है ना, पहला थर्ड प्लेस तो फिल हो चुका है, दो प्लेसेस के बारे में सोचो। देखो दो प्लेसेस में सर कितने हेड आ सकते हैं, या तो जीरो हेड आ जाए, या एक हेड आ जाए, या दो हेड आ जाए। आपको पूछा गया इन दोनों के बारे में पूछा है, है ना, कि देखो एक है तो आप ये कह सकते हो कि एक और हेड चाहिए तो दो हो सकते हैं हेड, या फिर तीन के तीन हेड हो जाए। तो आपको ये दोनों निकालना चाहते हो तो क्या करें, कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट लगा देते हैं सर कि वन माइनस इन दोनों में आपका हेड एक भी ना आए तो वो क्या होगा, दोनों टेल हो जाएगा। मतलब चार केसेस हैं इन दोनों में आंसर लाने के लिए क्या है, यहाँ पे भी दो तरीके से आ सकता है, यहाँ पे भी दो तरीके से आ सकता है। इसको तो सोच ही नहीं रहे क्योंकि ये तो आपको पता है, इसकी प्रोबेबिलिटी को छोड़ना ही नहीं है, इस पे काम हो रहा है पूरा पूरा। तो टोटल प्रोबेबिलिटी चार है, the total veg चार है, उसमें से एक ही आपका ऐसा केस है जहाँ पे आपको जीरो हेड मिलेंगे, that is दोनों टेल हो जाए, मतलब वन बाई फोर।
तो आंसर इस क्या हो गया, थ्री बाई फोर हो गया। बहुत इंपॉर्टेंट है इसको समझना कि तीसरा आपको सोचना नहीं है, तीसरे वाले के बारे में नहीं है तो उसको भूल जाओ क्योंकि वो तो हेड आ चुका है। जो बाकी रिमेनिंग बच गए वहां पे आपको क्या चाहिए, या तो एक हेड चाहिए या दो हेड चाहिए, ठीक है। तो ये एक ऐसा केस हो गया सर कि at least one head when throwing two like coin, कि दो कॉइन को टॉस कर रहे हो आपको एटलीस्ट वन हेड चाहिए। तो उसके लिए क्या कर सकते हैं कि वन माइनस जीरो हेड को कर लेते हैं। तो वन माइनस जीरो हेड को किया तो इसका आंसर थ्री बाई फोर आ गया, इसका आंसर वन बाई फोर आ रहा है, तो आपका आंसर क्या हो गया, quantity one is greater than quantity two. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। इस क्वेश्चन में देखिए आपको क्या बोल रहे हैं कि फाइव कॉइन को इस बार टॉस कर रहे हैं, ठीक है। अच्छा, what is the probability of getting at most four head, maximum चार हेड मिल जाए क्या प्रोबेबिलिटी है। तो देखो हेड देखते हैं कि कितने तरीके से आ सकता है। जब पांच कॉइन को टॉस करोगे तो जीरो हो सकता है, वन हो सकता है, टू हो सकता है, थ्री हो सकता है, फोर हो सकता है, फाइव हो सकता है। मैक्सिमम पांच हेड हो सकते हैं। आपको क्या चाहिए, मैक्सिमम चार हेड तक चाहिए। तो चार भी पॉसिबल है, थ्री भी पॉसिबल है, टू भी पॉसिबल है, वन भी चाहिए, जीरो भी चाहिए, मतलब ये सारे केसेस चाहिए। तो इसमें तो बहुत टाइम लग जाएगा सर। इससे अच्छा क्या करते हैं, एक केस बचा है पांच हेड वाला, उसको हटा देते हैं, है ना। तो आंसर क्या हो जाएगा, वन माइनस कि पांच हेड आ जाए, फाइव हेड्स, फाइव हेड्स। तो क्या होगा सर, पांच हेड मतलब पहले वाले में भी हेड देखने को मिले, सेकंड में भी हेड देखने को मिले, थर्ड में भी, फोर्थ में भी और फिफ्थ में भी। तो पहले वाले में हेड के लिए क्या था, ये क्या काम खत्म हुआ, नो। तो सेकंड वाले में भी आपने किया, थर्ड वाले में भी किया, फोर्थ में भी किया, फिफ्थ में भी किया, ठीक है। तब जाके स्टार्टिंग से एंड हुआ और काम खत्म हुआ, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा। और वन बाई टू को अगर पांच बार मल्टीप्लाई करते हो तो क्या होता है, one by thirty two. तो your answer is one by thirty two, one minus one by thirty two, that is thirty one by thirty two. समझ गए, ये आंसर हो गया आपका। अच्छा मान लीजिए यहाँ पे एट एटमोस्ट फोर टेल होता फॉर एग्जाम्पल, तो आंसर क्या होगा आप लोग चैट में बताएंगे। अगर थ्री हेड होता, तीन हेड होते, तो आंसर क्या होगा आप लोग चैट में बताएंगे, ठीक है। आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। A fair coin is tossed six times, six times किया हमने, क्या पूछ रहा है इस बार, what is the probability of getting a result. एक हमारे पास रिजल्ट है जिसमें result in the sixth toss which is different from those obtained in the first five toss. देखो एक दो तीन चार पाँच और ये छः, छः टॉस होने थे, लेकिन सिक्स जो टॉस में आंसर आने वाला है ना वो आपके बाकी पांच से अलग होना चाहिए। ऐसा कितने तरीके से हो सकता है, तो आ जाओ देखो क्या हो सकता है। सर ये लास्ट वाला जो है एक बार हेड ले लेते हैं, तो इन सबको टेल लेना पड़ेगा तभी डिफरेंट हो पाएगा, ठीक है। तो उस केस में क्या होगा, इसकी प्रोबेबिलिटी हाफ है, यहाँ पे भी हाफ, यहाँ पे भी हाफ, ये भी हाफ, ये भी हाफ और ये भी हाफ ही है, ठीक है। यहाँ से स्टार्ट हुआ काम, यहाँ जाके एंड हुआ, तो सबको मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। कितनी बार है सर ये, छः बार है, तो छः बार के लिए क्या होता है सिक्सटी फोर, ये हो गया। लेकिन सर ऐसा भी तो हो सकता है कि ये टेल हो जाए, ये अगर टेल होगा तो ये हेड होगा, ठीक है, हेड होगा इस तरह से। और इसके लिए भी आंसर क्या होगा, वन बाई सिक्सटी फोर होगा। या तो ये हो सकता है या ये हो सकता है, दोनों अलग अलग तरीके से हो सकते हैं, तो दोनों को ऐड करना पड़ेगा। One by sixty four plus one by sixty four, that will be how much, two by sixty four, which is nothing but one by thirty two. Hence one by thirty two आपका आंसर होगा। इसमें तो हमें नहीं दिया हुआ है, तो आंसर क्या हो गया, ये ऑप्शन। समझ गए क्या? इस तरह से ट्राई करना पड़ेगा इन सारे क्वेश्चंस को। अब डाइस वाले क्वेश्चन देख लेते हैं। देखो इसमें क्या दिया है, a die is thrown, find the probability of getting. मैं कुछ बता रहा हूँ, बाकी आप लोगों को करना है। मुझे एक प्राइम नंबर चाहिए, तो पहले तो सैंपल स्पेस नोट कर लेते हैं, one two three four five and six. बहुत ही बेसिक लेवल है जिससे कि आपको आइडिया अच्छे से लग जाए। प्राइम नंबर के लिए क्या होगा सर, तो मुझे टू थ्री और फाइव चाहिए, है ना, ये आपको तीन चाहिए। तो आंसर क्या होगा, टोटल छः थे उसमें से तीन, that is three by six, half हो गया, ठीक है। या तो टू चाहिए या फोर चाहिए, तो टू और फोर मतलब दो चाहिए, तो टू डिवाइडेड बाई सिक्स हो गया, इसका आंसर वन बाई थ्री हो गया। मल्टीपल ऑफ टू होना चाहिए या फिर थ्री होना चाहिए, तो टू हो सकता है, फोर हो सकता है और सिक्स भी हो सकता है क्योंकि टू का मल्टीपल है। थ्री के मल्टीपल की बात करें तो थ्री हो सकता है और सिक्स तो ऑलरेडी ले लिया है, मतलब चार with respect to six, that is two by three हो गया, ठीक है। बाकी के ये जो है ये आप लोग होमवर्क में मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। अब इस क्वेश्चन को देखिए, टू अनबायस्ड डाइस है, उनको थ्रो किया, find the probability that the total of the number on the dice is greater than ten. तो टेन से ज़्यादा बड़ा नंबर चाहिए दोनों का सम अगर आप देखेंगे तो। आ जाओ देखो, अगर हम सम की बात करें तो देखो मिनिमम सम जो होगा ना, अगर जब दो डाइस को थ्रो करते हो तो मिनिमम is to, ठीक है, और मैक्सिमम क्या हो सकता है सर, दोनों में छः छः आ जाए मतलब बारह, ये आपको पहले से पता होगा, ठीक है ना। तो दो से लेके बारह तक है, हमें क्या चाहिए, ग्रेटर देन टेन चाहिए। तो क्या क्या हो सकता है सर, इलेवन चाहिए और ट्वेल्व चाहिए। तो इलेवन कितने तरीके से हो सकता है, तो सर इलेवन हो सकता है कि पहले में आप फाइव ले आओ तो सेकंड में सिक्स आ जाए, या फिर पहले वाले में सिक्स आ जाए तो सेकंड वाले में फाइव आ जाए, ये एक पॉसिबल केस है। और तो कोई केस है नहीं जिसमें इलेवन आएगा। जैसे आप बोलोगे कि सर वन से तो वन के लिए टेन चाहिए तो टेन तो आता नहीं है, टू है तो टू के लिए नाइन चाहिए, थ्री है तो एट चाहिए, not possible. Twelve की बात करें तो ट्वेल्व में एक ही तरीके हो सकते हैं, सिक्स और सिक्स। तो कितने तरीके हो गए सर, तीन तरीके हैं। प्रोबेबिलिटी ग्रेटर देन टेन का आंसर क्या होगा, फेवरेबल तीन है और टोटल कितने होंगे सर, दो डाई आप डाइस को थ्रो कर रहे हैं तो एक में छः दूसरे में भी छः, दोनों को साथ करना पड़ेगा तो टोटल थर्टी सिक्स। तो what is your answer, one by twelve, that is option number A हो जाएगा आपका आंसर। इस क्वेश्चन को देखिए क्या बोल रहे हैं, टू अनबायस्ड डाइस फिर से आपने थ्रो किए, find the probability that the sum of the number on the dice is not a prime number. ठीक है, प्राइम नंबर नहीं होना चाहिए, सम। तो देखो सम अभी मैंने आपको बताया कि मिनिमम सम जो है वो कितना होता है, टू होता है, और मैक्सिमम सम कितना होता है तो सर ट्वेल्व होता है।
राइट। अच्छा, तो अगर मुझे यहाँ पे not a prime number निकालना है तो not a prime number का मतलब क्या होगा सर कि टू नहीं लेना है, थ्री नहीं लेना है, फोर हो सकता है सम, फाइव नहीं लेना है, सिक्स हो सकता है, सेवन नहीं लेना है, एट हो सकता है, नाइन हो सकता है, टेन हो सकता है, इलेवन नहीं लेना है, then twelve भी ले सकते हैं। मतलब ये सारे केसेस में सम आपके इतने पॉसिबल केसेस है, ये मुझे पूछा गया है कि सम की पॉसिबिलिटी ऐसे रखो जिससे कि वो फोर हो जाए, सिक्स हो जाए, एट हो जाए, नाइन हो जाए, टेन हो जाए और ट्वेल्व हो जाए, क्योंकि बीच वाले क्या होंगे, प्राइम नंबर होंगे, ठीक है। लेकिन अगर हम प्राइम सोचें, कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट सोचें कि आप कह रहे हैं कि नहीं not a prime, क्योंकि इसमें बहुत सारे केस है ना कि चार सम होगा, उसके लिए भी आपको सब केसेस देखने पड़ेंगे, वन थ्री से हो सकता है, टू टू से हो सकता है, ऐसे सिक्स के लिए भी देखना पड़ेगा। तो यहाँ छः केसेस आ रहे हैं, सिक्स केसेस, और उसमें भी अंदर अंदर में भी आपको अलग अलग निकालना पड़ेगा। लेकिन अगर मैं प्राइम नंबर की बात करता हूँ, हो सकता है कि प्राइम नंबर में भी छः केस आ जाए, लेकिन हम एक बार चेक करें अगर, तो देखो क्या देखने को मिलता है कि प्राइम नंबर अगर देखें तो प्राइम नंबर का सम क्या हो सकता है सर, टू हो सकता है, थ्री हो सकता है, फाइव हो सकता है, सेवन हो सकता है और इलेवन हो सकता है। मतलब अगर इससे कंपेयर करें तो इसमें छः केसेस था, यहाँ तो पाँच ही केस है, फाइव केसेस में ही काम हो जाएगा। तो कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट लगा लेते हैं कि वन माइनस, अगर आपको not a prime चाहिए तो वन माइनस प्रोबेबिलिटी की प्राइम नंबर आ जाएगा सम आपका, उसको माइनस कर देते हैं, उससे भी तो आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो वही चीज़ मैं यहाँ पे करने वाला हूँ। आ जाओ देखो, अगर सम आपका टू आता है तो वो कितने तरीके से आ सकता है, आ जाओ देखो। तो सर वन और ये वन, यही एक केस है। अच्छा ये ब्रैकेट हटा ही देता हूँ, इसी से समझ जाओगे आप लोग। अगर सम थ्री रखना है तो थ्री कितने तरीके से आ सकता है, वन टू हो जाए या टू वन हो जाए। अगर फाइव की बात करें तो फाइव कितने तरीके से आ सकता है, वन फोर हो जाए, टू थ्री हो जाए, थ्री टू हो जाए या फिर फोर वन हो जाए, है ना। अगर सेवन की बात करें तो one six, two five, three four, four three, then five two and six one, ये हो जाएगा। और अलेवन की बात करें तो अलेवन तो अभी किया ही था कि फाइव सिक्स होगा या फिर सिक्स फाइव होगा, है ना। These are the cases, ये ब्रैकेट है। तो सर इतने केसेस में आपका क्या हो रहा है, प्राइम नंबर हो रहा है। तो आ जाओ, आपने दो डाइस को लाइक थ्रो किया ना, तो टोटल केस तो थर्टी सिक्स होगा, और हमारे पास फेवरेबल कितना आ रहा है, यहाँ से वन आ रहा है, यहाँ से टू है, यहाँ से फोर है, यहाँ से आपके पास सिक्स केसेस आ रहे हैं और यहाँ से दो आ रहे हैं। सबको ऐड कर लेते हैं, three four seven thirteen two fifteen, fifteen, ठीक है। थ्री से काट दो यहाँ पे फाइव, थ्री से यहाँ काट दो ट्वेल्व, मतलब one minus five by twelve आ रहा है। तो आंसर क्या हो गया, सेवन बाई ट्वेल्व हो गया। तो ये आपका आंसर आ गया, जहाँ पे हमने क्या किया, not a prime पूछा था, उसमें छह केस लग रहे थे, लेकिन आपने एक केस कम कर लिया कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट लगा के, ठीक है। आप चाहते तो सम पॉसिबल वो फोर सिक्स एट वाला इससे भी कर सकते थे, इससे भी आपका आंसर आ ही जाएगा, बट ये है कि थोड़ा सा टाइम आपको ज़्यादा लग सकता है, मे बी यहाँ पे थोड़ा कम लग जाए। Now let's look at this question, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका वेरिएशन भी देखेंगे। देखो, two unbiased dice are thrown.
Find the probability of getting a doublet and sum as multiple of five. तो ये कुछ टर्म्स हैं, ये आपको ध्यान रखना है। डबलेट, ट्रिपलेट, ठीक है, क्वाड्रिलेट, ये सारे क्या होते हैं सर? जब दो आप मान लीजिए डाइस थ्रो करते हैं ना, तो दोनों में सेम नंबर आ जाए, वन वन टू टू, इस तरह के केसेस को हम क्या कहते हैं, डबलेट, कि आपके पास सेम नंबर आ जाए। ट्रिपलेट का मतलब है कि तीन डाइस आपने थ्रो किए होंगे, तीनों में सेम आ जाए, one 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 two two two, इस तरह से। अगर चार डाइस थ्रो कर रहे हैं, चारों में आपको सेम मिल रहे हैं, तो उसको क्वाड्रिलेट बोलते हैं। इस तरह से चलता है, ठीक है ना। तो ये कुछ टर्म्स हैं। अब देखो यहाँ पे लैंग्वेज क्या दिया हुआ है, लैंग्वेज बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें गलतियां हो सकती हैं और सही भी आंसर आएगा, कब सही आएगा कब गलत, ये बहुत इंपॉर्टेंट, लैंग्वेज के ऊपर डिपेंड करेगा। क्या बोला है कि प्रोबेबिलिटी निकालिए कि आपको क्या मिले, एक डबलेट मिले, एंड लिखा है मतलब डबलेट होना चाहिए और क्या होना चाहिए, और वाला केस नहीं है कि मतलब ये और, ठीक है, और मतलब क्या होता था, या कि या तो डबलेट आ जाए या मल्टीपल ऑफ फाइव आ जाए, ऐसा नहीं पूछा है, एंड बोला है कि डबलेट होना चाहिए, साथ में क्या होना चाहिए, इसके साथ और क्या होना चाहिए, तो मल्टीपल ऑफ फाइव भी होना चाहिए, ठीक है। तो आपको दोनों में इंटरसेक्शन देखना पड़ेगा कि दोनों ऐसे नंबर होने चाहिए जो भी आपका आउटकम आएगा इस तरह से होना चाहिए, डबलेट भी हो और मल्टीपल ऑफ फाइव भी हो, ठीक है। तो आप देखो आ जाओ, डबलेट में अगर मैं पहला देखूं तो वन वन होता है, टू टू होता है, थ्री थ्री होता है, फोर फोर होता है, फाइव फाइव होता है और सिक्स सिक्स होता है, है ना। तो डबलेट भी होना चाहिए और मल्टीपल ऑफ फाइव भी होना चाहिए, मतलब सम, सम आपका मल्टीपल ऑफ फाइव हो जाए। तो सर दोनों में अगर हम लोग देखें कि common part, because you are saying कि डबलेट भी हो जाए और एंड करके बोल रहे हो, दोनों चीजें, तो सर एक ही केस है यहाँ पे, फाइव और फाइव क्या है, डबलेट भी है और सम जो है इसका वो क्या है, मल्टीपल ऑफ फाइव भी है। इसके अलावा और कोई है ही नहीं। यहाँ पे सम टू आ रहा है which is not possible, doublet तो है लेकिन सम मल्टीपल ऑफ फाइव नहीं है, दोनों चीजें होनी चाहिए। ये यहाँ नहीं है, यहाँ पे भी नहीं है, यहाँ पे भी नहीं है, यहाँ पे भी नहीं है, मतलब आपके पास जितने भी टोटल केस हैं, छत्तीस केस हैं, उस छत्तीस केस में बस एक ही ऐसा केस है जहाँ पे डबलेट भी आ रहा है और मल्टीपल ऑफ फाइव भी आ रहा है, तो आंसर आपका वन बाई थर्टी सिक्स हो जाएगा। This is very important. तो आंसर क्या हो गया, नन हो गया। अच्छा, इसी क्वेश्चन में मान लो कि एंड की जगह यहाँ पे क्या लिखा होता, और लिखा होता, एंड की जगह और लिखा होता कि आपको दो डाइस को थ्रो किया गया, what is the probability of either getting a doublet और a sum which is multiple of five, ऐसा अगर बोला जाता तो हम क्या करते कि सर डबलेट छह तरीके से आ सकते हैं, सिक्स केसेस, ठीक है। अब सम आपका मल्टीपल ऑफ फाइव, तो सम हमें पता है कि मिनिमम दो होते हैं, मैक्सिमम टेन, सॉरी ट्वेल्व होता है। तो अगर फाइव का मल्टीपल चाहिए तो या तो फाइव हो जाएगा सम या टेन हो जाएगा, पंद्रह तो हो नहीं सकता क्योंकि मैक्सिमम ट्वेल्व ही हो सकता है। तो फाइव सम कितने तरीके से आएगा सर, तो ऐसे हो सकता है कि वन फोर हो जाए, टू थ्री हो जाए, थ्री टू हो जाए या फोर वन हो जाए। ये हो गया चार तरीके।
अच्छा टेन कितने तरीके से हो सकता है, तो टेन पे ध्यान रखना है, एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो कि सर वन और नाइन, तो नाइन तो पॉसिबल ही नहीं, two eight not possible, eight possible नहीं है, थ्री सेवन भी नहीं होगा, फोर से स्टार्ट होगा, फोर सिक्स, ठीक है। अच्छा फाइव फाइव ये भी हो सकता है, लेकिन क्या ये लिखना पड़ेगा? नो, देखो डबल काउंटिंग कभी नहीं करनी है। आपने यहाँ पे ऑलरेडी फाइव फाइव को काउंट कर लिया है तो फिर से लिखने की जरूरत नहीं है यहाँ पे, इसको इग्नोर कर देंगे, ये ध्यान रखना। एल्स क्या हो जाएगा, दो बार काउंट हो जाएगा, एक ही बार काउंट करना है, तो फाइव फाइव को हटा दिया। अच्छा फोर सिक्स हो गया, फाइव फाइव चला गया, तो क्या बचा, सिक्स फोर बचा, यही हो सकता है, इसके अलावा कुछ नहीं। तो यहाँ पे दो तरीके, तो टोटल तरीके कितने हो गए, देखो यहाँ पे छः तरीके से आ रहा था और ये चार तरीके और ये दो तरीके, मतलब यहाँ भी छः यहाँ भी छः, तो टोटल बारह तरीके हो गए out of thirty six. So your answer is one third, तो इसमें भी नहीं है, उस केस का भी आंसर क्या हो जाएगा, नन ऑफ these हो जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि क्या क्वेश्चन पूछा है, एंड के रिस्पेक्ट में पूछा है या फिर और के रिस्पेक्ट में पूछा है, because answer जो है वो वेरी करने लग जाएगा। I hope this is clear. Now अभी तक हमने जितने भी किए वो क्या थे, दो डाइस के थे, तीन डाइस वाले आ गए तो क्या करोगे, तो देखो यहाँ पे तीन डाइस के लिए टोटल वेज कितने होंगे, तो I hope this is clear कि सर सिक्स का क्यूब हो जाएगा, six into six into six होगा, that is two hundred sixteen, ठीक है। ये टोटल वेज हैं आपके पास। फेवरेबल देखो क्या पूछा है मुझे कि सर आप बताइए कि of getting a total that is sum of at least six, कि सम जो है आपका मिनिमम सिक्स आ जाए। तो देखो तीन डाइस है तो मैक्सिमम कहाँ तक जा सकते हैं हम लोग, एटीन तक जा सकते हैं सम को लेके, ठीक है। और मिनिमम थ्री था, मिनिमम वन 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 अगर आ जाता है तो मिनिमम सम आपका तीन डाइस के लिए क्या था, थ्री था, मैक्सिमम अठारह है। आपको क्या पूछ रहा है कि एटलीस्ट सिक्स हो जाए, मतलब सिक्स सेवन एट नाइन टेन ऐसे कर करके अट्ठारह तक आपके ये केसेस पूछ रहा है वो कि सम आपके इतने केसेस का क्या प्रोबेबिलिटी होगा। ये तो बहुत सारे केसेस हो जाएंगे क्योंकि टेन के बाद eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen बहुत सारे केसेस हो जाएंगे, तो ये तो डिफिकल्ट है, इस तरीके को तो यूज़ नहीं कर सकते। क्या करेंगे, कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट। मैं ये तो कर सकता हूँ ना कि देखो सर उनका मिनिमम सम स्टार्ट कहाँ से होता है, थ्री से होता है, तो थ्री हो सकता है, फोर फाइव, ये तीन केसेस को मैं क्या करता हूँ ना, देखो क्योंकि इन सबको अगर ऐड करेंगे तो टोटल सैंपल स्पेस मिल जाएगा, टोटल सैंपल स्पेस मिल जाएगा। तो कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट कर लेते हैं ना कि वन माइनस प्रोबेबिलिटी कि आपका सम जो है वो सिक्स से छोटा आ जाए, तो क्या हो सकता है, थ्री हो सकता है सम, फोर हो सकता है या फाइव हो सकता है। ये कर लेंगे तब भी तो आ जाएगा कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट वाला। तो आ जाओ देखो वन माइनस नीचे तो सर मुझे पता है कि टू हंड्रेड सिक्सटीन होगा क्योंकि टोटल नंबर ऑफ वेज ये होते हैं। थ्री सम कितने तरीके से आएगा, फोर का सम कितने तरीके से आएगा और फाइव का सम कितने तरीके से आएगा वो निकालते हैं। आ जाओ, तो थ्री का तो बहुत सिंपल है कि एक ही तरीका है सर, ट्रिपल वन है ना, ये हो गया एक तरीका। चार सम लाना है, चार सम, तो देखो क्या करते हैं, वन वन को फिक्स करते हैं तो थर्ड वाला टू हो जाएगा। अच्छा और कुछ नहीं हो सकता तो वन के साथ मैंने टू ले लिया। मैंने क्या किया, पहले वन को फिक्स कर रहा हूँ हर जगह पे, ठीक है। तो देखो पहले अगर वन को फिक्स कर दोगे तो सेकंड वाला जो है ना, इन दोनों का सम कितना आना चाहिए, थ्री आना चाहिए, क्योंकि टोटल चार चाहिए मुझे। तो अगर पहला वाला वन है, बाकी दो का सम तीन आना चाहिए, तो वन टू हो सकता है, ठीक है, या टू वन हो सकता है। हो गया काम खत्म। अच्छा, तो वन वाले जब पहला वन होगा तो बाकी दो जो आपके बचे थे वो कितने तरीके से हो सकते हैं, दो तरीके से, तो मैंने कर दिया वन टू या टू वन। अब क्या करते हैं, स्टार्टिंग में टू ले लेते हैं। टू अगर लेंगे तो ये अगर टू हो गया तो बाकी दो जो बचेंगे उनका सम कितना होना चाहिए, दो होना चाहिए सर, क्योंकि टोटल चार है। तो क्या हो सकता है, एक ही तरीका है, वन और वन, ये हो गया। अच्छा, क्या थ्री ले सकता हूँ क्या मैं, थ्री से स्टार्ट कर सकता हूँ कि पहला थ्री हो जाए? नो, क्योंकि अगर मिनिमम भी वन वन लोगे तो आपका सम कितना आ जाएगा, पाँच आ जाएगा, मतलब ये इस केस में नहीं होगा। तो चार आपके तीन ही केस से आ सकता है, ये एक तरीके से, ये तीन तरीके से। I hope this is clear, ठीक है। अब आ जाते हैं सम हम लोग फाइव का निकालते हैं कि फाइव कितने तरीके से आएगा। देखो यहाँ पे बता रहा हूँ, देखो फाइव वाले का बताता हूँ, सिंपल वे में ही हम लोग कर लेंगे, ऐसे डरने की जरूरत नहीं कि सर इसमें तीन आ गया चार आ गया तो कैसे करेंगे, बहुत सिंपल वे में हो जाता है। देखो क्या करना है, तीन चाहिए ना, तो मैंने क्या किया, पहले वन को फिक्स कर लिया, ठीक है, और बार बार लिखना ना पड़े तो इसलिए थोड़ा सा सिंपल तरीका बताता हूँ। देखो पांच सम चाहिए तो पहले वाले को अगर वन फिक्स किया तो बाकी दो का सम कितना आना चाहिए, चार आना चाहिए। कितने तरीके से आ सकता है सर, वन थ्री ले लो, या मतलब चार सम चाहिए ना तो वन थ्री ले लिया, टू टू ले लिया, थ्री वन ले लिया, बस इसके अलावा कुछ नहीं है। यही तो हो सकता है डाई का सम कि सर अगर चार सम चाहिए आपको, दो दो चीज़ों को ऐड करके फोर चाहिए तो वन थ्री टू टू या थ्री वन, बस। तो ये तीन केसेस आ गए, आपको आगे वन लिखने की जरूरत नहीं, मन करे तो लिख सकते हो, एल्स आपको खुद ही समझ आना चाहिए कि ये तीन केसेस हो चुके हैं। I hope मैं अपने ऊपर नहीं लिख रहा हूँ यहाँ पे, यस। अच्छा सर स्टार्टिंग में टू ले लेते हैं, अगर स्टार्टिंग वाला टू ले लेंगे तो लास्ट के दो नंबर का सम क्या आना चाहिए, थ्री आना चाहिए। कितने तरीके से आ सकता है, वन टू या टू वन, ठीक है। तो यहाँ से दो तरीके आ गए मेरे पास। अच्छा स्टार्टिंग में आप थ्री ले लेते हैं, अगर स्टार्टिंग में थ्री ले लेंगे तो बाकी दो क्या बचेंगे सर, आपका वन वन ही आएगा, एक ही केस बचेगा, तो ये हो गया एक केस। अच्छा स्टार्टिंग में चार ले सकते हैं क्या? नो, क्योंकि अगर बाकी को मैं वन वन भी ले लूँ तो सिक्स आ जाएगा सम, मतलब और नहीं होंगे, इतने ही केस होंगे। कितने होंगे, तीन, ये दो पाँच और ये एक छः, मतलब फाइव के सिक्स वेज हैं, ठीक है। यहाँ एक और यहाँ तीन, तो एक तीन चार हो गया और ये छः दस हो गए, मतलब दस तरीके हैं, तो दस मैंने यहाँ लिख दिया, ठीक है। ऐसे आप करोगे तो बहुत जल्दी हो जाएगा ना। अब देखो इसको काटो, फाइव से काट देते हैं और ये हो जाएगा एक सौ आठ, मतलब वन माइनस फाइव बाई एक सौ आठ which is one zero three by one zero eight, ठीक है। तो घबराना नहीं है कि सर तीन डाइस आगे कैसे करेंगे, सिंपल तरीका है, आप आराम से कर लोगे। तो आंसर क्या हो जाएगा इस केस में, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। अच्छा आप लोगों को अगर ये क्लियर हुआ तो मुझे आप लोग बताना कि एटलीस्ट सेवन वाले का आंसर क्या होगा, चैट में आप लोग बताएंगे, ठीक है। अब हम लोग आ गए कार्ड्स के ऊपर। कार्ड्स से रिलेटेड भी बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं और इसमें बच्चों को बहुत ज़्यादा डिफिकल्टी होती है। तो जो आपके 52 कार्ड्स होते हैं कोई भी पैक ऑफ कार्ड्स में, वो आपको यहाँ पे डिस्प्ले में मैंने डाल दिए हैं। देखो जो जो चीज़ें आपके लिए रिलेवेंट है वही बता रहा हूँ। 52 कार्ड्स हैं, उसमें टोटल चार सूट होते हैं।
सूट, ठीक है। क्या क्या होते हैं सर? तो क्लब होता है, ठीक है, क्लब्स, क्लब्स को आप चिड़ी भी बोलते हो, ठीक है, ऐसा होता है। Then आपके पास स्पेड होता है, ठीक है, वो आपका कुछ इस तरह से देखने को मिलता है। Then you have hearts, hearts तो सबको पता है, ये एक सूट हो गया। एंड चौथा सूट जो होता है वो हमारा डायमंड होता है, ठीक है, यहाँ जगह नहीं है तो डायमंड ऐसे बस लिख दे रहा हूँ, और इसको हम लोग हिंदी में ईंट भी बोलते हैं। तो 52 कार्ड्स हैं, उसमें चार सूट होते हैं, चार आपको इस तरह से बता दिए मैंने। अब इसमें आप देख रहे होंगे एक चीज़ और कि दो जो सूट है ना, जैसे क्लब एंड स्पेड जो होता है वो आपके ब्लैक कलर के हैं, तो ये ब्लैक कलर के हैं, ब्लैक कलर के हैं। और ये दोनों जो होते हैं हार्ट और जो आपका डायमंड, ये दोनों आपके क्या होते हैं, रेड कलर के होते हैं, ठीक है। अच्छा, तो अब एक चीज़ देखिए, हर एक सूट के इक्वल इक्वल नंबर ऑफ आपके पास कार्ड होते हैं। इसका मतलब सर 52 अगर है तो 52 को चार पार्ट में डिवाइड करेंगे तो 13 क्लब कार्ड आ जाएंगे, 13 स्पेड के कार्ड आएंगे, 13 हार्ट के, 13 डायमंड्स के, ठीक है। अच्छा, तो ये आपको सबसे पहली चीज़ ध्यान रखनी है कि 52 कार्ड्स है, उसमें हर एक जो सूट है आपका वो 13-13 कार्ड का होता है। Then अगर हम ब्लैक वाले कार्ड की बात करें तो उसमें क्या है, क्लब और स्पेड दोनों मिलके आ रहे हैं, तो टोटल कितने हो गए ब्लैक कलर के card, 26 cards, right. Similarly अगर मैं रेड कलर की कार्ड की बात करूं तो 26 आपके पास रेड कलर के कार्ड हो गए, ठीक है। यहां तक आपको ध्यान रहेगा, नाम ध्यान रख लो, क्लब, स्पेड, हार्ट और डायमंड, इस तरह से ध्यान रखना। क्लब वाला जो है वो आपका चिड़ी भी हिंदी में कई बार बोलते हैं बच्चों, जो हिंदी वाले स्टूडेंट हैं हिंदी मीडियम वाले उनको तो सबको अच्छे से याद होगा, बट जो जनरली ये इंग्लिश वाले नाम है वो थोड़े से डिफिकल्ट हो जाते हैं, तो इसको ऐसे ध्यान रखेंगे। हार्ट और डायमंड को ऐसे ध्यान रख लो कि वो रेड कलर के होते हैं, हार्ट और डायमंड ईजी होता है याद करना, बाकी दो अपने आप ही ब्लैक कलर के हो जाएंगे, ठीक है, लेकिन नाम आपको यही ध्यान रखना है। अच्छा, इसमें फिर अगर आप कार्ड्स देखोगे ना तो कार्ड की नंबरिंग आपको देखो यहाँ से मिली हुई है, ये 2 है, 3 है, 4 है, है ना, और सब में आपको देखने को मिल रहा है 5, 6, 7, 8, 9 और 10। मतलब इन सबको हम लोग क्या बोलते हैं, नंबर कार्ड, ठीक है। इसका नाम क्या होता है, जो ए से आपका रिप्रेजेंट होता है, कार्ड के ऊपर ए लिखा होता है उसको बोलते हैं एस कार्ड, ठीक है। और इन सबको तो पता है आपका नाम, इसका नाम होता है जैक, इसका नाम होता है क्वीन, और ये हमारा किंग हो गया जो आप लोग हैं, ठीक है। तो ये आपके नाम तो आप लोगों को पता चल गया। तो पहली चीज़ आपको ध्यान रखनी है ये चीज़ कि 52 कार्ड्स हैं सर, उसमें 4 सूट होते हैं, हर एक सूट के 13-13 कार्ड हो गए। 26 आपके पास ब्लैक कलर का होता है, 26 आपके पास रेड कलर का होता है। आ, रेड में अगर देखें तो हार्ट और डायमंड होता है, और बाकी जगह क्या होता है, क्लब और स्पेड हो जाता है 26 कार्ड। फिर नंबर कार्ड होते हैं, नंबर कार्ड कहाँ से सर, तो 2 से लेके 10 तक, मतलब 9 कार्ड्स होते हैं।
टोटल। दो से अगर टेन तक काउंट करोगे तो कितने कार्ड होंगे, नौ होंगे। और ऐसा सब में देखने को मिलता है, नौ क्लब में भी होंगे, नौ स्पेड में भी होंगे, नौ हार्ट में भी होंगे, नौ डायमंड में भी होंगे। चार एस देखने को मिलता है, दो ब्लैक एस और दो रेड एस, ठीक है। इसलिए आप इसको देख लो और स्क्रीनशॉट अगर ले सकते हो तो स्क्रीनशॉट लेके रख लेना, एग्जाम से पहले एक बार देख लोगे तो पूरा रिवाइज हो जाएगा। Then similarly हमारे पास दो ब्लैक किंग होते हैं, देखो दो ब्लैक किंग होंगे, दो रेड किंग किंग होंगे। सिमिलरली क्वीन के लिए भी दो ब्लैक, दो रेड, जैक के लिए भी दो ब्लैक और दो आपका रेड। और बाकी आपके नंबर कार्ड तो मैंने बता ही दिया, ठीक है। अगर आपको ये पूछा जाए कि बताओ नंबर कार्ड टोटल कितने हैं, ठीक है, number cards total red colour के कितने हैं, कितने होंगे सर? देखो रेड वाला ये वाला नौ और ये नौ तो अट्ठारह हो गए। सिमिलरली ब्लैक में कितने नंबर कार्ड है तो वहां पे भी अट्ठारह है, ठीक है। किंग टोटल कितने हैं तो चार है, ब्लैक किंग कितने हैं, दो है। अच्छा, कुछ और भी अलग अलग नाम है जो आपके एग्जाम में रेलेवेंट है, वो आपको इस स्लाइड में बताता हूँ। फेस या कोर्ट कार्ड कहा जाता है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब इसमें बच्चों को डाउट हो जाता है कि सर इसका मतलब क्या है, तो देखो नाम जो दिया है ना लोगों ने उसी से आपको क्लियर हो जाएगा। फेस कार्ड जिसमें आपको फेस दिख रहा है, नंबर नहीं दिख रहा है, फेस दिख रहा है, तो क्या दिखता है सर? जैक। जैक में आपको फेस दिख रहा होगा, गुलाम जो बोलते हैं हम लोग। Then queen में भी आपको फेस दिख रहा है और किंग में भी आपको फेस दिख रहा है, ठीक है। तो इन तीनों कार्ड को हम लोग क्या कहते हैं, that is J, Q और के, इसको क्या कहते हैं, फेस कार्ड या कोर्ट कार्ड, समझे। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि बताओ सर स्पेड के कितने होंगे फेस कार्ड, तो तीन होंगे, है ना, क्योंकि स्पेड वाले में तीन होगा आपके पास। अच्छा सर डायमंड वाले में कितने होंगे, तो उसमें भी तीन होगा। क्लब वाले में कितने होंगे, तो उसमें भी तीन होगा। और हार्ट वाले में कितना होगा, तो वहां पे भी तीन होगा, होगा ना। तो टोटल आपके पास फेस कार्ड कितने हो गए, बारह कार्ड हो गए, ठीक है। अच्छा अगर मैं आपसे पूछूं कि बताओ ब्लैक फेस कार्ड कितने होंगे, ब्लैक फेस कार्ड, तो आपको पता है कि देखो चार सूट में से दो सूट ब्लैक वाले होते हैं, है ना, जो आपके स्पेड और क्लब हो गए, तो टोटल तीन वहां पे, तीन यहाँ पे, मतलब छह। और रेड फेस कार्ड कितने होंगे, तो वो भी छह हो जाएंगे, ठीक है, ये समझ गए। अच्छा तो ये फेस कार्ड के रिगार्डिंग हो गया कि फेस कार्ड में जिसमें फेस दिखेगा, आपको याद करने की जरूरत नहीं, अपने आप ही नाम से ही समझ आ जाएगा। Then honour card, honour card में क्या होता है कि इसमें आपके पास जो फेस कार्ड था वो तो रहता ही है, प्लस हम एस को भी ऐड कर देते हैं, एस भी ऐड हो जाता है। तो इस ऑर्डर में ध्यान रखोगे तो सिंपल रहेगा कि फेस कार्ड में तीन ही होता है, यहाँ पे एक एस और आ जाएगा। तो इसका मतलब है कि चार सूट आपके पास थे सर, सब में एक एक एस आ जाएगा, तो टोटल कितने होंगे ऑनर कार्ड, तो सर यहाँ पे भी चार, यहाँ पे भी चार, यहाँ पे भी चार, यहाँ पे भी चार, मतलब सिक्सटीन कार्ड्स आपके पास क्या है, ऑनर कार्ड है। सिक्सटीन कार्ड में अगर मैं आपको पूछूं कि रेड ऑनर कार्ड कितने होंगे, तो आप क्या बोलेंगे सर, एट होंगे।
राइट। और ब्लैक वाले ऑनर कार्ड कितने होंगे, तो वो भी आपके क्या हो जाएंगे, एट हो जाएंगे, ठीक है। ये इसलिए लिख के बता रहा हूँ कि आप ना माइंड में सोच पाए कि हाँ ऐसा ऐसा चल रहा है, ठीक है। Then number card को मैंने ऑलरेडी बोल दिया, न्यूमेरल भी कई बार लिखा जाता है, और या फिर एक नाम होता है पिप कार्ड। इसका मतलब भी वही है कि टू से लेके two, three, four up till ten, ये जो कार्ड होते हैं इसको हम लोग न्यूमेरल कार्ड बोलते हैं, नंबर कार्ड बोलते हैं या पिप कार्ड बोलते हैं, ठीक है। एस जो है उसका कोई नंबर नहीं है, एस को आप जनरली देखोगे वन बोल देते हैं, बट वो नहीं है, ठीक है। एस आपका एसी है, इक्का। आ, ये कितने हो गए सर, टोटल कितने होंगे, तो मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया भी था कि यहाँ से यहाँ तक देखें तो ये नाइन कार्ड्स होते हैं, ठीक है, नाइन कार्ड्स होते हैं। तो अगर मैं हर एक सूट का नौ नौ को काउंट करूँ तो टोटल छत्तीस कार्ड हो जाएंगे। और छत्तीस कार्ड अगर है तो उसमें से अगर मैं आपको बोलूँ कि ब्लैक वाले कितने होंगे तो अट्ठारह होंगे, और रेड वाले कितने होंगे तो वो आप बोलोगे अट्ठारह, राइट, समझ गए। अच्छा, अगर मैं आपको ये बोलता हूँ, देखो ध्यान से, कि ब्लैक स्पेड फेस कार्ड कितने होंगे, ब्लैक होने चाहिए, स्पेड होने चाहिए और फेस कार्ड होने चाहिए। मतलब आपको स्पेड के अंदर जाना है, स्पेड तो खुद ही ब्लैक होता है, स्पेड खुद ही ब्लैक होता है, तो ये दोनों आपकी कंडीशन तो ऑलरेडी मीट हो चुके हैं, और उसके अंदर फेस कार्ड देखना है, तो फेस कार्ड कितने हैं, मतलब थ्री कार्ड्स की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है। अच्छा, अब देखो मैं क्या लिख रहा हूँ, रेड क्लब फेस कार्ड, ये तीनों कंडीशन मैच करनी है। तो सर क्लब जो होता है, क्लब वो तो ब्लैक कलर का होता है, तो वो रेड कभी हो ही नहीं सकता, तो आंसर क्या हो जाएगा, जीरो कार्ड, ऐसे जीरो कार्ड्स, ठीक है। ऐसे ध्यान रखना कि आप ना मतलब याद मत करो, बस एक बार इस आ, फोटो जो मैंने आपको दिखाई प्रीवियस में, इस फोटो को ध्यान रखो, और जो मैंने चीजें लिखी है ना वो अपने नोट्स में लिख लीजिएगा, कभी भी आपको ये जो कार्ड वाले प्रॉब्लम होते हैं उसमें दिक्कत नहीं होगी। ईजी वाले क्वेश्चन से स्टार्ट करता हूँ, धीरे धीरे लेवल को बढ़ाएंगे। तो ये आपका बस स्टार्टर्स है आप लोगों के लिए, जिससे कि आपको आइडिया लगे। देखो, one card is drawn from a well shuffled 52 cards, total आपके पास 52 कार्ड्स है, प्रोबेबिलिटी निकालनी है एक एक करके। आ जाओ, देखो वन में क्या बोल रहे हैं, a king of red suit. तो रेड के देखो चार सूट थे, उसमें दो सूट रेड के हैं। रेड में आपके पास अगर दो सूट है तो दोनों में एक एक किंग होगा, मतलब टोटल दो किंग की बात कर रहे हैं जो रेड कलर के हैं, और टोटल कितना है आपका 52 कार्ड्स है, है ना। जो फेवरेबल था वो दो है आपका, वो कौन कौन से, तो रेड हार्ट वाला और रेड डायमंड वाला, राइट। तो आंसर कितना हो गया वन बाई ट्वेंटी सिक्स पहले वाले का। सेकंड पे आ जाओ, क्या बोल रहे हैं, एक फेस कार्ड, तो टोटल फेस कार्ड कितने होते हैं, हर एक सूट में तीन तीन फेस कार्ड होते हैं, मतलब twelve divided by fifty two. Four से कैंसिल कर देते हैं थ्री टाइम्स, फोर से यहाँ पे कैंसिल कर देते हैं थर्टीन, थ्री बाई थर्टीन आपका आंसर हो गया। थर्ड वाले की बात करते हैं, आ जाओ।
Red face card, face card होना चाहिए लेकिन रेड होना चाहिए। तो सर फेस कार्ड आपके पास हर एक सूट में तीन तीन होते हैं, है ना। तो ऐसे मैं जैसे बता रहा हूँ इस तरह से ही सोचने की कोशिश करना कि हर सूट में सर तीन तीन फेस कार्ड होता है, रेड वाले दो सूट के होते हैं, मतलब टोटल छह होंगे। Six divided by fifty two, two से कैंसिल कर दो तो थ्री बाई ट्वेंटी सिक्स इसका आंसर हो गया। Now let us talk about the fourth question. A queen of black suit, black suit में एक क्वीन निकालना है, तो ब्लैक सूट में आपके पास कितने क्वीन है? तो ऐसा मत सोचना कि आपको नाम दिया जा रहा है, क्लब और स्पेड नहीं बोला है उसने, बस बोल रहा है कि ब्लैक सूट के अंदर क्वीन बताओ। तो दो क्वीन होता है ना, तो दो हो गए डिवाइडेड बाय फिफ्टी टू, अगेन इसका आंसर भी क्या हो गया, फर्स्ट की तरह वन बाई ट्वेंटी सिक्स हो गया। फिफ्थ नंबर पे आ जाओ, जैक ऑफ हार्ट्स, मतलब आपको कैसा चाहिए पता है, ये हार्ट्स पे ना इस तरह से जो होता है, इसमें जैक चाहिए, यहाँ जो बंदा बना होता है आपका, ठीक है। तो वो तो सर एक ही होगा ना, क्योंकि आपको कलर भी बता दिया है कि ब्लैक ब्लैक कलर में, सॉरी हार्ट वाले में चाहिए, तो सूट आपको पता है कि एक ही सूट लेना है, रेड वाला लेना है जो हार्ट वाला होता है, और उसके अंदर जैक आपको चाहिए, तो वो एक ही कार्ड है ना, तो आंसर क्या होगा, one by fifty two, right. अच्छा, अगर बस वो जैक लिखता, मान लीजिए बस वो जैक लिखता, हार्ट वगैरह कुछ नहीं लिखता, तो आंसर क्या होता सर, तो टोटल चार जैक होते हैं, तो उस केस में आपका आंसर फोर बाई फिफ्टी टू हो जाता, that is one by thirty. अच्छा, अगर वो लिखता कि ब्लैक जैक चाहिए, ब्लैक जैक चाहिए, तो सर दो ब्लैक, दो सूट के में ब्लैक होते हैं और दोनों में जैक होगा, तो टू बाई फिफ्टी टू हो जाएगा, लाइक that. Spade, spade कितने होते हैं, तो सर ये तो सूट का नाम है और आपको ऐसा नहीं बताया कि कौन सा उसमें कार्ड चाहिए, तो स्पेसिफिक नहीं है, मतलब तेरह में से, क्योंकि हर एक सूट के तेरह तेरह कार्ड होते हैं, तो स्पेड कितने हैं, तेरह है ना, तो thirteen divided by fifty two, right. तो आंसर क्या हो गया, वन बाई फोर। इस तरह से आपका बेसिक लेवल का आपको तैयार हो गया होगा I think. अब हम लोग एक स्टेप अप जाने की कोशिश करते हैं। Now let's look at this question. ये चार क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिएगा। कुछ क्वेश्चन को मैं यहाँ बताता हूँ, कुछ को नेक्स्ट स्लाइड में बताऊंगा। क्वेश्चन नंबर वन को देख लेते हैं, देखो ध्यान से अच्छे से समझना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। One card is drawn from a pack of 52 cards. What is the probability that the card drawn is heart और किंग? ठीक है, तो जब हमारे पास डाइस वगैरह था ना, तो वहाँ पे डबल काउंटिंग बहुत जल्दी अवॉइड हो जाता था, क्योंकि हम सैम्पल स्पेसेस बना लेते थे। यहाँ पे इमेजिन ही करना पड़ेगा, क्योंकि आप कार्ड तो बनाओगे नहीं एग्जाम में। तो ध्यान से देखो कि क्या निकालने दिया है। एक कार्ड आपको पिक करना है, ठीक है, उसमें या तो वो हर्ट हो या तो आपका किंग हो। तो देखो हर्ट चाहिए आपको। हर्ट के कितने कार्ड होते हैं, तेरह कार्ड होते हैं, क्योंकि ये एक सूट है, एक सूट के तेरह कार्ड होते हैं। अच्छा, उसके साथ आपको क्या बोला है कि या तो ये हर्ट हो जाए या किंग हो जाए। तो किंग आपको चारों सूट में देखने को मिलेगा, एक हर्ट वाला देखने को मिलेगा किंग, एक आपको स्पेड का देखने को मिलेगा, एक आपको क्लब का देखने को मिलेगा, और एक आपको डायमंड का देखने को मिलेगा। ये चारों किंग देखने को मिलेंगे, बस विजुअलाइजेशन पर्पज़ के लिए बना दिया, एग्जाम में बनाने की जरूरत नहीं है। तो देखो मैं इस, इस तरह के क्वेश्चन को कैसे करता हूँ ना कि जब भी आपका ऐसा केस होगा तो you have to check कि कॉमन है कि नहीं। ऑब्वियसली कॉमन है, देखो यहाँ पे ये किंग जो है कॉमन है, हार्ट में भी है, यहाँ पे भी वो किंग होगा और यहाँ पे भी होगा, तो दो बार काउंट हो रहा है ना, तो डबल काउंटिंग आप ऐसा नहीं कर सकते कि सर मैं क्या करता हूँ ना, तेरह कार्ड आपको हार्ट वाले चाहिए तो एक कार्ड आप कितने तरीके से निकाल सकते हो सर, फिफ्टी टू टोटल वेज है, उसमें से आप हार्ट वाले कितने कार्ड हैं, तेरह है, तो वहाँ से एक निकालोगे तो थर्टीन बाई फिफ्टी टू कर दिया। प्लस आप आए यहाँ पे भी अगर आपने ध्यान नहीं दिया तो टोटल बोला सर फिफ्टी टू है तो वहाँ से एक कार्ड निकालेंगे, चार किंग होते हैं, चार लिख दिया। ये आंसर लेकिन गलत होगा, क्यों? क्योंकि यहाँ पे भी आपने वो किंग को काउंट कर लिया जो हार्ट वाला है और यहाँ पे भी उस किंग को काउंट कर लिया जो हार्ट वाला है, तो डबल काउंटिंग हो गई ना। तो इसको अवॉइड करने के लिए क्या किया जाए, तो आप पहले ये कर लो कि जो जो बोला है ना वो लिख लो कि ठीक है इसके तेरह कार्ड हैं तो उस तेरह कार्ड से एक कार्ड हमें पिक करना था, उसकी प्रोबेबिलिटी ये रही सर, और यहाँ पे चार किंग है वहाँ से भी एक कार्ड आपने पिक कर लिया। नाउ ये करने के बाद अब लास्ट में आप देखिए कि क्या आपके पास कुछ कॉमन है दोनों में, हाँ है, तो कितने हैं ऐसे कॉमन वाले केसेस सर, एक ही है, है ना, यहाँ पे भी एक कार्ड है और यहाँ पे भी एक कार्ड, तो वो इसमें भी काउंट कर लिया, इसमें भी काउंट कर लिया, डबल काउंटिंग हो चुकी है, तो एक बार माइनस करना पड़ेगा। तो कितने वैसे कार्ड हैं, एक ही कार्ड है, तो इसलिए वन माइनस कर देंगे। इसको सॉल्व कर लीजिए, you get your answer. तो फिफ्टी टू आपका डिनोमिनेटर हो गया, ऊपर कितना है ये सर सेवनटीन हो गया, माइनस वन सिक्सटीन, फोर से कैंसिल कर दीजिए, यहाँ पे भी फोर से कैंसिल कर दीजिए, and you get four by thirteen. इसका दूसरा तरीका भी है बट ये मैं आपका ज़्यादा प्रेफर करता हूँ क्योंकि इसमें मुझे ज़्यादा सोचना नहीं पड़ता। डायरेक्टली मैंने तेरह कार्ड देखा, किंग का देखा, कॉमन लास्ट में देखा और माइनस कर दिया। ऐसे सोच सकते हैं कि आ जाओ सर मैं यहाँ से तेरह कार्ड पहले पिक कर लेता हूँ, ठीक है। इस तेरह कार्ड में ऑलरेडी सर किंग जो हार्ट वाला है ना वो काउंट हो चुका है, तो अब मैं इसमें किंग जब काउंट कर रहा हूँ तो इसको अवॉइड करूँगा, इसको काउंट नहीं करूँगा, इसी को काउंट करूँगा। तो तीन डिवाइडेड बाई फिफ्टी टू, इससे भी मेरे पास वही आंसर आएगा। लेकिन इसमें क्या है ना कि आपको हटाना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा बहुत ज़्यादा स्टार्टिंग में ही, तो वो नहीं करेंगे, लास्ट में सोच लेंगे ऐसे करने के बाद, समझ गए। चलिए आ जाइए सेकंड नंबर क्वेश्चन देखो यहाँ पे बता रहा हूँ, इसको मैं वन मान के चल रहा हूँ, ये टू है, ये थ्री है और ये फोर है। सेकंड में क्या कह रहा है कि from a pack of playing card one card is drawn, what is the probability the card is red और किंग। इस बार देखो रेड के कार्ड, रेड के कार्ड सर कितने होते हैं, तो दो सूट में देखने को मिलते हैं, हार्ट वाला और डायमंड वाला। ये भी तेरह होता है, ये भी तेरह होता है। ये मैं आपको समझाने के लिए लिख रहा हूँ, आप लोग भी स्टार्टिंग में जब बिगिनर है ना तो ऐसे ही बना के कर लीजिए जिससे कि कंफ्यूजन ना हो। तो रेड वाला हो गया, और फिर क्या है सर किंग भी निकालना है आपको, तो किंग भी निकालना है। तो किंग में अगर देखोगे तो सर हार्ट वाला भी दिखता है, डायमंड वाला भी दिखता है, आ, स्पेड भी दिखता है मुझे, और चिड़ी भी दिखती है।
है ना, क्लब भी दिखता है इस तरह से। तो इस बार देखो वही चीज़ लगा रहे हैं कि कॉमन पार्ट आपको देखने को मिल गया, यहाँ पे भी वो किंग आपका काउंट हो रहा है, यहाँ पे ये डायमंड वाला किंग भी काउंट हो रहा है जो दोनों में है, है ना, क्योंकि ये भी किंग है, ये भी किंग है, ये भी किंग है, ये भी किंग है। तो आप पहले क्या कीजिए, विदाउट थिंकिंग निकालो कि टोटल रेड वाले कितने हैं, छब्बीस हैं, तो छब्बीस में से एक पिक करना है तो twenty six by fifty two, ठीक है, प्लस किंग आपके पास कितने हैं, चार है, four divided by fifty two. अब आ जाओ कि कॉमन कितने हैं, तो टोटल तो आप नीचे फिफ्टी टू ही लिखोगे, कॉमन कितने हैं सर, एक ये रहा, एक ये रहा, तो यहाँ दो है, यहाँ पे भी वही दो है, तो दो ही कॉमन है, ठीक है ना, डबल काउंटिंग हो चुकी है उनकी, तो दो माइनस कर दिया। इसको सॉल्व कर लो, फिफ्टी टू नीचे हो गया, ये थर्टी हो गया, minus two twenty eight, four से कैंसिल कर दीजिए seven, thirteen, your answer is seven by thirteen. इससे क्या होगा ना कि एकदम जल्दी आंसर निकल के आता है, कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहता है। Now let's talk about question number three. ये क्या कहता है, what is the probability, sorry question number four पढ़ने लग गया। थ्री में देखो, two cards are drawn from a well shuffled card of fifty two, probability that they are of the same colour, same colour के हो, तो क्या हो सकता है कि दोनों के दोनों कार्ड आपके क्या हो जाए, रेड कलर के हो जाए, दो रेड कलर के हो जाएं या दो ब्लैक कलर के हो जाएं, ऐसे ही चाहते हो ना आप। तो आ जाओ देखो, दो कार्ड अगर आपको पिक करना है पूरे कार्ड से, तो टोटल तरीके कितने होंगे, फिफ्टी टू कार्ड थे, उसमें से दो कार्ड पिक कर लिया। अब red colour card, red colour card कितने होते हैं, छब्बीस, छब्बीस में से दो पिक करना है, ये हो गया, ठीक है। ये हो सकता है, लेकिन ऐसा भी तो हो सकता है सर ब्लैक कलर आपको चूज करना पड़े, तो उसमें भी आप फिफ्टी टू कार्ड में से दो कार्ड चूज करोगे, ब्लैक वाले भी छब्बीस होते हैं, तो वहां से भी दो तरीके से इसको कैलकुलेट कर लेंगे। ये तो आता है हमें कैलकुलेट करना, क्या होगा sir, twenty six into twenty five divided by two into one, fifty two into fifty one divided by two. अलग अलग लिख सकते हो, डायरेक्ट एलसीएम भी ले सकते हो, ठीक है। मैं डायरेक्ट एलसीएम ही ले लेता हूँ, आप समझ रहे हो ना कि नीचे दोनों का सेम टर्म है इसलिए। और ये देखो ट्वेंटी सिक्स सी टू, ये भी ट्वेंटी सिक्स सी टू है, तो यहाँ टू से मल्टीप्लाई कर दो, समझ जाओगे इतना कैलकुलेशन, ठीक है। इससे क्या होगा कि ज़्यादा लेंथ बढ़ाना नहीं पड़ेगा मुझे। अब आ जाओ देखो, ये टू से ये टू कैंसिल हो गया, ठीक है, ट्वेंटी सिक्स से यहाँ पे कैंसिल कर दो टू टाइम्स, तो आपके पास क्या आया देखो, two into twenty five divided by two into fifty one, ये कैंसिल हो गया, आपका आंसर हो गया twenty five by fifty one. समझ गए। आ जाओ क्वेश्चन नंबर फोर देखो, what is the probability of choosing four cards, चार कार्ड्स आपको चूज करने हैं from a well shuffled pack of cards such that the four cards are of the same unit. Same unit मतलब सेम आपके लाइक uh, सूट के होने चाहिए, या तो डायमंड हो, क्लब हो, स्पेड हो, या आपका हार्ट हो, इस तरह से, ठीक है सर। आ जाओ देखो, फिफ्टी टू सी फोर लिखना पड़ेगा नीचे, ठीक है। अब क्या हो सकता है सर, वो डायमंड वाला हो सकता है, वो सॉरी डायमंड बोल रहा हूँ, हार्ट वाला हो सकता है, डायमंड हो सकता है, देन आपका स्पेड हो सकता है इस तरह से, या फिर आपके चिड़ी हो सकता है।
ठीक है, तो तेरह तेरह कार्ड होते हैं, उसमें से हर एक में से आपको चार चार करना है। तो या तो ये वाला पॉसिबल है, ये अगर आता है तो कितना होगा, थर्टीन सी फोर हो जाएगा। ये नहीं हुआ तो इसके चार कार्ड लेने पड़ेंगे, ये भी तेरह होता है, थर्टीन सी फोर। ये नहीं हुआ तो इसके लेने पड़ेंगे thirteen C four, and last में इसका भी थर्टीन सी फोर। इसको कैलकुलेट करेंगे, will get our answer. ठीक है, तो क्या इसको ऐसे लिखा जा सकता है, four into thirteen C four divided by fifty two C four. अब कैलकुलेट कर लेना इसको, नीचे क्या होगा, four into three into two into one, fifty two, fifty one, fifty, forty nine, and यहाँ पे four into thirteen into twelve into eleven into ten divided by four into three into two into one. ये पूरा कैंसिल हो गया। ठीक है, अब यहाँ से आप स्टेप बाय स्टेप कैंसिल करते चलो। देखो थर्टीन और ये फोर मिलके फिफ्टी टू कैंसिल हो जाएगा। ठीक है, और कुछ कैंसिल हो रहा है, टेन से यहाँ कैंसिल कर दो, ये फाइव टाइम्स, और यहाँ थ्री से काट दो तो ये आपका सेवनटीन हो जाएगा। ठीक है, और तो कुछ कैंसिल नहीं हो रहा, सेवन वगैरह नहीं। तो ऊपर आपके पास क्या बचा, फोर्टी फोर, नीचे आपके पास क्या बचा, eighty five into forty nine. इसको कैलकुलेट कर लेंगे, will get our answer. ठीक है, तो इस तरह के क्वेश्चन आएंगे। देखो कार्ड में भी ऐसा सच उतना डिफिकल्ट नहीं है, बहुत सिंपल है, अगर आपको बस वो कार्ड छब्बीस के छब्बीस दिखते हैं। ठीक है, इसके कुछ वेरिएशन है वो आपको बताता हूँ। जैसे देखो इस तरह के क्वेश्चन आ जाएंगे आपके एग्जाम में, कैसलेट की तरह आ सकते हैं। क्या बोला है देखो, all red face card, red वाले फेस कार्ड, सर हर एक सूट में तीन तीन फेस कार्ड होते थे, मैंने बताया था, है ना। तो रेड वाले सूट कितने हैं सर, दो हैं, तो छः फेस कार्ड आपके चले गए, छः फेस कार्ड अब आपके पास पैक में नहीं है। ठीक है, are remove from a pack of playing card, तो फिफ्टी टू कार्ड था उसमें से छः चला गया। ठीक है, तो कितना बच गया, फोर्टी सिक्स कार्ड आपके पास रिमेनिंग है। अब यहाँ से प्ले होगा। ठीक है, देखो क्या करना है, the remaining cards are well shuffled, उसको शफल कर दिया गया, and a card is drawn at random from them. अब इसमें से हमने एक रैंडम कार्ड निकाला, ध्यान रखना है रेड कलर के फेस कार्ड अब नहीं है हमारे पास। ठीक है, अच्छा, तो मतलब अगर लिखना चाहो कि किस कौन कौन से हैं वो, तो ऐसे हो जाएगा कि देखो डायमंड के अंदर अगर चलें तो जैक, किंग और क्वीन नहीं देखने को मिलेगा, और डायमंड के अंदर अगर चलें, क्योंकि क्या बोला रेड कलर ना, हाँ, तो डायमंड के अंदर भी जे, क्यू और ये ये सारे आपके रिमूव हो चुके हैं। अगर आपको इन केस लिखने के बाद समझ आता है तो ये लिख दिया मैंने। क्या बोला है, find the probability that the card drawn is. एक कार्ड आपको फोर्टी सिक्स में से निकाल रहे हो, क्या प्रोबेबिलिटी है कि वो आपका कितना हो, रेड कार्ड हो। रेड कार्ड, तो देखो रेड कार्ड ऐसे कितने होते थे, छब्बीस होते थे, ट्वेंटी सिक्स होते थे, उसमें से आपने तीन और ये तीन, छः कार्ड तो निकाल दिए, छब्बीस में से छः कार्ड निकाल दिए तो मतलब बीस बचे रेड कार्ड, उसमें से कितने में से, फोर्टी सिक्स में से पिक करना था। ये आपका पहले का आंसर हो गया। आप इसको टू से कैंसिल कर दो, ये टेन और ये ट्वेंटी थ्री, तो टेन बाई ट्वेंटी थ्री हो जाएगा पहले का आंसर। समझ गए।
सेकंड वाला देखो इसमें क्या है, a face card, face card होना चाहिए। तो कितने फेस कार्ड बचे सर? तो तीन हर एक सूट में होते थे, दो सूट आपने हटा दिए हैं तो दो ही सूट बचे आपके पास, that is six with respect to how much, forty six. Fifty two गलती से मत लिख देना क्योंकि आपके पास फोर्टी सिक्स ही कार्ड है। तो टू से कैंसिल कर दो, टू बाई ट्वेंटी थ्री हो गया, your answer. Third में देखो क्या होगा, अ कार्ड ऑफ क्लब, एक कार्ड आपको पिक करना है क्लब का, तो टोटल तो फोर्टी सिक्स ही होंगे, ठीक है। अब क्लब वाले की बात करते हैं, देखो क्लब वाला कहीं पे भी रिमूव हुआ है क्या? नहीं हुआ है। हार्ट वाला हुआ है और डायमंड वाला हुआ है, क्योंकि रेड वाला वही होता है, ठीक है ना। इसलिए विजुअलाइजेशन जितना रहेगा उतना जल्दी आप आंसर करोगे। तो क्लब वाला तो रिमूव ही नहीं हुआ है, क्लब वाले सारे कार्ड है मेरे पास, कितने होते हैं? तेरह, थर्टीन बाई फोर्टी सिक्स इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो एग्जाम में इस तरह के भी क्वेश्चन आएंगे कि आप कुछ कार्ड निकाल लेगा, वो घुमाएगा फिर आएगा, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप आराम से उसको समझिए कि क्या करना है, किस कौन सा कार्ड गया कौन सा आया, अपने आप ही आप आंसर कर लेंगे, ठीक है। अब कुछ जो जनरल टाइप ऑफ क्वेश्चन है, क्योंकि जो मेजर आपके इंपॉर्टेंट टाइप्स थे कि कॉइन, डाइस एंड कार्ड्स, वो मैंने आपको करवा दिए। अब कुछ जनरल टाइप ऑफ क्वेश्चन है वो देखते हैं जो आपके डीआई के फॉर्म में आ जाते हैं, कई बार अरिथमेटिक में आपको देखने को मिलता है, कैसे उसको जल्दी कर सकते हैं और उसमें साइमल्टेनियसली पिक करना विथ रिप्लेसमेंट विदाउट रिप्लेसमेंट, वो आप आके समझाता हूँ। नाउ इस क्वेश्चन में देखिए क्या बोल रहा है कि there are fifteen boys and ten girls in a class, total पच्चीस आपके पास बच्चे हैं, ठीक है। अच्छा, if three students are selected in room, तीन को आपको सेलेक्ट करना है, what is the probability that one girl and two boys are selected, ठीक है। तो प्रोबेबिलिटी क्या होता है, favourable by total. Total wage क्या होगा सर, टोटल पच्चीस बच्चे हैं, उसमें से तीन बच्चे सेलेक्ट करने हैं, क्योंकि आपको ये नहीं बोला कि कौन बॉयज़ है कौन गर्ल्स है ना, टोटल में तो आप कोई भी उठा सकते हो ना, तो तीन हमने उसमें से चूज कर लिया। फेवरेबल में क्या रखना है कि एक गर्ल को उठाना है, तो दस आपके पास गर्ल है, टेन में से एक गर्ल को चूज कर लिया, सेलेक्ट कर लिया। Then क्या काम खत्म हुआ? नो, अभी आपको बॉयज़ को भी चूज करना है, तो मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। फिफ्टीन बॉयज़ हैं, उसमें से दो बॉयज़ को आपने सेलेक्ट कर लिया, तो इतने तरीके से सेलेक्ट कर लिया, इसको सॉल्व कर लीजिए, will get your answer. What is ten C one, that is ten. Fifteen C two का मतलब होता है fifteen into fourteen divided by two, और ट्वेंटी फाइव सी थ्री का मतलब ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फोर और twenty three divided by three into two into one. Two से यहाँ पे टू कैंसिल कर दीजिए, और कुछ कैंसिल हो रहा है देखो, five two times, five three times, और ये ट्वेंटी फाइव को कैंसिल कर दो। Then three two times is six, यहाँ पे कैंसिल कर देते हैं इस फोर को, और ऊपर देखो अब यहाँ लिख रहा हूँ मैं, ऊपर बचा है फोर्टीन, नीचे आपके पास क्या बचा है four into twenty three divided by three, तो ये थ्री ऊपर चला जाएगा, fourteen into three divided by four into twenty three. इसको कैलकुलेट कर लो, आ जाओ।
सेवन, यहाँ पे two, twenty one by forty six will be the correct answer. I hope आपको समझ आ गया होगा। नेक्स्ट पे चलो देखो, a box contain four white, six green, two red and five yellow balls, yellow pen sorry. तो टोटल कितने हो गए, दस और ये सत्रह, सेवनटीन पेन्स हैं आपके पास टोटल। देन टू पेन आप सेलेक्ट कर रहे हैं रैंडमली, तो क्या प्रोबेबिलिटी है कि दोनों आपके ग्रीन कलर के हो जाए, ठीक है। तो आ जाओ देखो, नीचे आपके पास सेवनटीन सी टू होगा और ऊपर क्या होगा, तो आपको चाहिए ग्रीन, ग्रीन कितने हैं, छः हैं, तो सिक्स सी टू, राइट। आ जाओ इसको करो, six into five divided by two into one divided by seventeen into sixteen divided by two into one, ये कैंसिल हो गया, बचा है थर्टी, तो आप टू से कैंसिल कर लो, यहाँ पे थ्री हो जाएगा, यहाँ एट हो जाएगा, तो fifteen divided by one thirty six, that is option number C will be the correct answer, क्योंकि सेवनटीन एट टाइम्स वन थर्टी सिक्स होता है। हो गया। इस तरह से वेरिएबल वाले भी क्वेश्चन आ जाएंगे, और मैं एक आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट सा वेरिएबल वाला बताने वाला हूँ, जो आपके एग्जाम में आपके जो डाउट्स रहते हैं ना वो क्लियर कर देगा पूरा का पूरा। वो एंड में मैंने रखा है, जैसे कि लास्ट में जाते जाते बहुत अच्छा सा कॉन्सेप्ट सीख के जाए। A box contain X pink pen, ठीक है, तो एक्स पिंक कलर के पेन कितने हैं, एक्स हैं आपके पास। वायलेट कलर के कितने हैं, तो एक्स प्लस वन है। ग्रीन कलर के कितने हैं, तो एक्स प्लस टू है। मुझे बोला गया है the average number of pen of each colour is three. तो देखो ये इंक्री आप एवरेज ऐसे भी कर सकते हो कि तीनों को ऐड कर लो, three x plus three divided by three, and यही आंसर में थ्री दिया हुआ है। देखिए यहाँ जाएगा तो नाइन हो जाएगा, इस तरफ जाएगा ये माइनस थ्री होगा तो सिक्स, थ्री एक्स की वैल्यू सिक्स आ गई, तो एक्स आपका टू आ गया। आप ऐसे भी सोच सकते हैं कि ये इंक्रीजिंग ऑर्डर में है ना, ये एक्स है उससे एक एक्स्ट्रा कर दिया हमने, यहाँ पे भी एक एक्स्ट्रा ऐड कर दिया, तो जब एपी होता है तो बीच वाला नंबर क्या होता है, एवरेज होता है। तो ये थ्री होगा, एक्स प्लस वन की वैल्यू थ्री है तो एक्स कितना होगा, टू होगा। In any case will get x equal to two. तो आपको ये पता चल गया कि पिंक कलर का पेन दो है, वायलेट कलर का तीन है और ये चार है, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। Then find the probability of selecting three pen from the box. तो टोटल कितने हैं मेरे पास, नाइन पेन्स हैं। तो नाइन पेन्स में से आपको क्या करना है, तीन पेन सेलेक्ट करने हैं, ठीक है, such that at least one pen is green, minimum एक पेन आपकी ग्रीन होनी चाहिए। तो इसमें भी देखो ग्रीन अगर हम लोग देखें तो कितने तरीके से ग्रीन हो सकता है, तीन पेन सेलेक्ट कर रहे हो ना आप, तो या तो कोई भी ग्रीन नहीं होगा, या एक ग्रीन होगा, या दो ग्रीन होगा, या तीनों के तीनों ग्रीन होंगे। मुझे क्या पूछा है, एटलीस्ट वन, कि मिनिमम एक ग्रीन होना चाहिए, मतलब वन भी हो सकता है, टू भी हो सकता है, थ्री भी हो सकता है, ये तीनों केस मुझे पूछ रहा है। तो मैं क्या ये तीनों केस अलग अलग निकालूं? No, what I will do, I will do complementary event का यूज, कि वन माइनस कर देते हैं जीरो ग्रीन, कि एक भी ग्रीन ना हो, ठीक है। तो आ जाओ देखो, नाइन पेन में से तीन पेन सेलेक्ट कर लो, चूज करने हैं, तो ये टोटल वेज हो गया। अब आप ग्रीन पेन एक भी नहीं चाहते हो तो क्या होगा, सारे जो बाकी पेन है उसमें से तीन पेन निकालना चाहोगे तो टोटल फाइव है, फाइव सी थ्री हो जाएगा। समझ गए? आ जाओ इसको सॉल्व करो, वन माइनस दिस इज फाइव, इसको फाइव।
फाइव सी टू बोल सकते हैं वैसे, चलो ऐसे ही लिख देता हूँ क्योंकि नीचे भी थ्री है तो आसान हो जाएगा। Five into four five into four into three divided by three into two into one, नीचे है आपके पास nine into eight into seven divided by three into two into one. मैं ये कह रहा था कि फाइव सी थ्री टू की वैल्यू फाइव सी टू भी लिख सकते हैं ना, ऐसे भी हो सकता है, बट क्या होगा ना यहाँ पे सिंपल रहेगा कि ये दोनों कैंसिल हो जाएगा नीचे, इसलिए मैंने वो नहीं किया। अब देखिए थ्री से यहाँ कैंसिल कर देते हैं ये थ्री टाइम्स, फोर से यहाँ कैंसिल कर दो ये टू टाइम्स, और तो कैंसिल नहीं हो रहा कुछ, तो बचा क्या वन माइनस, ऊपर बचा है फाइव, नीचे बचा है आपके पास six seven times is forty two, तो फोर्टी टू माइनस फाइव जाएगा तो कितना होगा thirty seven, thirty seven by forty two आपका आंसर आ जाएगा, that is option number D हो जाएगा, राइट। आ जाइए, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन टाइप है, ठीक है, ये अलग अलग वेरिएशन में आता है, ठीक है। जैसे आपको यहाँ पे दिया है कि probability of three student solving a particular question is half, one by three, one by four, इस तरह से दिया हुआ है, ठीक है। आपको कैसे कैसे लैंग्वेज दे देते हैं, वो बोलते हैं कि प्रोबेबिलिटी के फर्स्ट स्टूडेंट, फर्स्ट स्टूडेंट का ऑड इन फेवर ऐसे करके दे देगा आपको, ठीक है, कि फर्स्ट स्टूडेंट का ऑड इन फेवर क्या है, सेकंड स्टूडेंट का ऑड अगेंस्ट क्या है, इस तरह से कंफ्यूज करने के लिए अलग अलग तरीके से डेटा देगा, बट उससे घबराने की जरूरत नहीं है, ठीक है। क्या बोला है कि probability of three student solving a question की, जैसे मान लो कि पहले स्टूडेंट की बात करते हैं एस वन, एस वन आपका सॉल्व कर लेगा, उसकी प्रोबेबिलिटी कितनी है, इतनी है। अच्छा, प्रोबेबिलिटी की एस टू सॉल्व कर लेगा वो कितना है, वन बाई थ्री है, और प्रोबेबिलिटी की एस थ्री सॉल्व कर लेगा वो कितना है, वन बाई फोर है, ठीक है। तो देखो अगर सॉल्व करने की प्रोबेबिलिटी इतनी है तो सॉल्व नहीं करने की कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट जो होगा वो क्या होगा, वन से माइनस करके मिल जाएगा, मतलब वो भी हाफ ही होगा। इस केस में इसको बाहर लिखेंगे हम लोग, प्रोबेबिलिटी की एस टू से सॉल्व ना हो वो कितना होगा, टू बाई थ्री, प्रोबेबिलिटी की एस थ्री से सॉल्व ना हो वो क्या होगा, तो that will be three by four, ऐसे होगा ना। अच्छा, तो यही डेटा को ना एग्जामिनर क्या करता है कि पहले स्टूडेंट का ऑड इन फेवर आपको दे देगा। ऑड इन फेवर का मतलब क्या होता है, फेवरेबल बाय नॉन फेवरेबल, ऐसे है ना, कि जैसे देखो अगर हम पहले स्टूडेंट की फेवरेबल की बात करें तो फेवरेबल वन है, तो वो आपको ये दे देगा कि ये वन दिया हुआ है कि पहला स्टूडेंट वो एक क्वेश्चन को सॉल्व करे उसका ऑड इन फेवर क्या है, वन है, तो वन को आप अगर देखते हो तो वन बाय वन हो जाएगा। इसका मतलब क्या होता है, favourable by non favourable, favourable एक है, नॉन फेवरेबल वन है, दोनों को ऐड करेंगे तो टू मिलेगा। मतलब यहाँ से आप ये खुद से एक्सट्रैक्ट करना पड़ेगा कि प्रोबेबिलिटी दैट स्टूडेंट वन जो है उस क्वेश्चन को सॉल्व करे वो कितना है, वन बाई टू है, ठीक है। सेकंड वाले के लिए इस तरह से डेटा दे सकता है कि वो ऑड अगेंस्ट की वो क्वेश्चन को सॉल्व ना कर पाए वो कितना है, तो he will give you like this, जैसे मान लो कि वो टू बाई वन दे देगा, ऐसे दे देगा। तो यहाँ से भी आपको फिगर आउट करना पड़ेगा कि ऑड अगेंस्ट का मतलब क्या होता है, नॉन फेवरेबल ऊपर जाएगा, फेवरेबल नीचे आएगा।
टोटल कितना हो गया थ्री, उसमें से फेवरेबल कि वो सॉल्व कर लेगा वन बाई थ्री। ये आपको खुद से फिगर आउट करना पड़ेगा। तो डेटा अलग अलग तरीके से दे सकता है, ये तो पहली चीज़ हो गई। दूसरी चीज़ है कि जैसे ये क्वेश्चन सॉल्विंग वाला है, ठीक है, कि सॉल्व करेगा या नहीं करेगा। कभी आपको ऐसे देंगे कि तीन फ्रेंड हैं वो मेले में जाते हैं और शूटिंग वाला गेम होता है, ठीक है, वो शूटिंग वाले गेम करते हैं, तो क्या प्रोबेबिलिटी है कि वो हिट कर देंगे टारगेट को, ठीक है। या फिर एक स्नाइपर है या तीन स्नाइपर हैं, वो एक मिशन पे हैं, मिशन पे क्या पॉसिबिलिटी है कि वो जो दुश्मन है एनिमी को मार देंगे। इस तरह से बहुत अलग अलग तरह से वेरिएशन बनाएंगे, बट जो प्रोसेस रहता है वो यही रहता है कि आप क्या करें, सबका किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व करने का या फिर हिट करने का और नॉट हिट करने का वो आप निकाल लें। तो निकाल के रख लिया हमने, और डेटा अगर ऑड इन फेवर करके देगा, ऑड अगेंस्ट करके, ज़्यादातर मेंस में इस तरह से दिया जाता है जिससे कि बच्चा और थोड़ा सा मेहनत करना पड़े उसको, तो उससे भी आपको घबराने की जरूरत नहीं है, हम आराम से निकाल लेंगे। अब देखो क्या बोला गया, probability to solve the question, कि क्वेश्चन सॉल्व हो जाए बस, उसकी प्रोबेबिलिटी क्या है। तो देखो सॉल्व होने के लिए क्या हो सकता है कि कोई भी सॉल्व करे, एस वन भी सॉल्व कर ले तब भी चलेगा, ठीक है, एस टू सॉल्व कर ले तब भी हो जाएगा, एस थ्री सॉल्व कर ले तब भी सॉल्व होगा, है ना, S one S two solve कर ले तब भी हो जाएगा, S one S three solve कर ले तब भी हो जाएगा, S two S three solve कर ले तब भी हो जाएगा, और लास्ट में तीनों के तीनों सॉल्व कर लें वो भी हो जाएगा, है ना। मतलब ऐसे सोच सकते हैं। या फिर इसी को अगर हम ऐसे देखें कि सॉल्व होना है ना, तो सभी लोग सिंगल सिंगल इंडिविजुअली सॉल्व कर लें, सभी एस वन भी सॉल्व कर ले, मतलब कोई एक बंदा भी कर लेगा तो चलेगा ना, तो मतलब एक सिंगल से भी सॉल्व हो सकता है, या फिर उनके पेयर वाइज में भी हो जाए, जैसे पेयर वाइज मैंने दिखाया कि दो दो लोग भी सॉल्व करेंगे तब भी चलेगा, या फिर तीनों के तीनों सॉल्व कर ले। मतलब सॉल्व होने की अगर बात करें ना, तो ऐसा हो सकता है चार केसेस थे, एक तो था जीरो कि नहीं सॉल्व होगा, या तो एक बंदा कोई सॉल्व कर ले, वो कोई भी हो सकता है, या दो दो करके बंदे सॉल्व करें, एक बंदा सॉल्व नहीं कर पाएगा, दो बंदे ही सॉल्व कर पा रहे हैं, और लास्ट में क्या है कि तीनों के तीनों कर ले। जैसे हमने यहाँ देखा है ना कि आपको ये केसेस बताया कि ग्रीन होने की क्या है, या तो जीरो है, वन है, टू है या थ्री है, तो यहाँ पे सॉल्व होने की क्या है, या तो सॉल्व नहीं होगा, या कोई एक बंदा ही सॉल्व करेगा इन तीनों में से, या दो बंदे मिलकर कर सकते हैं, या तीन बंदे मिलकर, ऐसे पॉसिबिलिटी रख लिया हमने। अब देखो पूछा क्या उसने, उसने पूछा है कि सॉल्व हो जाए, तो सॉल्व होने में ये तीनों के तीनों केस आ रहे हैं ना, ये तीनों के तीनों केस आ रहे हैं, इन तीनों को केसेस को करने के लिए बहुत टाइम लगेगा। क्या करें, कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट लगा देते हैं कि तीनों को अगर निकालना है तो वन माइनस करके कि कोई भी सॉल्व ना कर पाए वो देख लेते हैं, कोई भी सॉल्व ना कर पाए तभी तो क्या होगा कि क्वेश्चन सॉल्व नहीं होगा, एल्स कोई भी एक अगर बंदा सॉल्व कर लेगा तो सॉल्व हो जाएगा ना। तो मैं क्या लिख सकता हूँ, one minus probability that no one solve it, कह सकता हूँ ये, ठीक है। अब नो वन सॉल्व इट का मतलब क्या है कि पहला बंदा जो है वो भी सॉल्व ना कर पाए, ठीक है, सेकंड भी ना कर पाए और थर्ड भी ना कर पाए, तीनों को काम करवाना पड़ेगा और तीनों सॉल्व करेंगे और तीनों से नहीं बनना चाहिए तभी मेरा काम होगा। मतलब मुझे स्टार्ट यहाँ पे करना पड़ेगा, एंड यहाँ पे जब होगा तब मेरा काम खत्म होगा।
समझते हो? तो पहले वाला बंदा जब सॉल्व नहीं करेगा उसकी प्रोबेबिलिटी कितनी है, हाफ, तो ये हाफ लिख दिया मैंने। क्या काम खत्म हुआ? नो, सेकंड वाले को भी नहीं सॉल्व करना है, तो सेकंड वाले की प्रोबेबिलिटी की नहीं सॉल्व करेगा, दैट इज टू बाई थ्री। अच्छा तीसरे पे आ जाओ, उसको भी नहीं सॉल्व करवाना है मुझे, तो थ्री बाई फोर लिख दिया और ये वन का वन हो गया, ठीक है। तो इससे क्या हो गया कि एक सिंगल केस में काम हो जाएगा। What is your answer? Two से टू कैंसिल हो गया, थ्री से थ्री कैंसिल हो गया, one minus one by four, so your answer is three by four. ये बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग लगता है बच्चों को, बट बहुत सिंपल है। आप अगर सोचना अच्छे से स्टार्ट करोगे तो बहुत आराम से ये हो जाएगा। टारगेट वाले क्वेश्चन आते हैं ऐसे ही कि टारगेट को हिट करेगा, बैलून को हिट करेगा, है ना, तो आप आराम से कर लोगे। नाउ इस क्वेश्चन को देखिए, the probability of Sita, Geeta and Meeta passing a test is this, this and this. तो पासिंग का दिया हुआ है कि सीता के लिए अगर देखें कि पास हो जाएगी वो कितना है, सिक्सटी परसेंट, तो फेल होने के कितने होंगे, फोर्टी परसेंट, ठीक है, that is two by five, ये आपका three by five in case you want to write. Similarly ये सब लिखना नहीं है, समझाने के लिए बस लिख दे रहा हूँ। गीता के लिए कितना है, फोर्टी परसेंट मतलब टू बाई फाइव, तो फेल होने के क्या होंगे, तो थ्री बाई फाइव हो जाएगा। सिमिलरली अगर मीता की बात करें तो मीता का पास होने का क्या दिया हुआ है, वन बाई फाइव, ट्वेंटी परसेंट, तो फेल होने का कितना होगा, तो सर ये हो जाएगा फोर बाई फाइव, ठीक है। पूछा क्या है देखो, what is the probability that, ये एट गलत है, Sita and Geeta will pass the test and Meeta will not. तो इसमें कोई ऑर्डर नहीं है कि पहले सीता, जैसे हमारे पास कॉइन वाला, सॉरी डाइस वाले में था ना और कॉइन वाले में था कि दो हेड आएंगे, पहले में हेड आ जाए, तब इसमें आपको ऑर्डर सोचना नहीं है कि पहले गीता फेल हो गया, ऐसा कुछ नहीं। बस आपको देखना है कि सीता को पास करवाना है, गीता को पास करवाना है, मीता फेल हो जाना चाहिए, है ना। तो तीनों साथ होंगे, स्टार्ट से एंड तक पहुंचना है, तीनों चीजें करनी पड़ेंगी मुझे। तो आ जाओ फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग लगाएं कि पहले वाले की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी कि सीता को पास करवाना है, that is three by five. Then Geeta को आपको क्या करना है, पास करवाना है, तो two by five, and finally Meeta को फेल करवाना है, दैट इज फोर बाई फाइव, तो फोर बाई फाइव लिख दिया। इसको कैलकुलेट कर लीजिए, you will get your answer. So what is your answer? ये एट हो गया, eight three times is twenty four divided by one twenty five, ठीक है। क्या करें इसको ईजी करने के लिए सर, इसको एट से मल्टीप्लाई कर देते हैं, क्या होगा, आठ सौ और ये दो सौ, ये हज़ार हो जाएगा, ठीक है। और इसको भी एट से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये क्या हो जाएगा, एक सौ साठ प्लस बत्तीस मतलब वन नाइन्टी टू। तो एक ज़ीरो यहाँ से हटा दो तो यहाँ डेसिमल लग जाएगा, nineteen point two percent, that is option number D will be the correct answer. Now ये वाला जो क्वेश्चन टाइप है इसमें बहुत ज़्यादा डाउट होता है कि विद रिप्लेसमेंट विदाउट रिप्लेसमेंट कैसे करेंगे, तो देखो ध्यान से समझना। डायरेक्शन क्या दिया हुआ है कि एक बॉक्स है जिसमें X white and Y yellow pens दिए हुए हैं, तो वाइट वाले आपके पास एक्स हैं और येलो वाले आपके पास वाई है, ठीक है, ऐसा दिया हुआ है। दो पेन आप पिक कर रहे हो randomly, what is the probability that, पहला केस में विदाउट रिप्लेसमेंट करना है कि रिप्लेस नहीं कर सकते आप, मतलब एक जब पिक कर लिया तो उसमें फिर से रख नहीं सकते आप, ठीक है। तो आ जाओ देखो केस वन विदाउट रिप्लेसमेंट बता रहा हूँ मैं पहले।
देखो विदाउट रिप्लेसमेंट में पहला जो क्वेश्चन है वो क्या बोल रहे हैं आपको कि one of them is white, कि आप इस तरह से दो पेन को पिक कर रहे हैं कि एक जो है उसमें से वाइट हो जाए और दूसरा क्या है येलो हो जाए। रिप्लेस नहीं कर रहे हो आप, ठीक है, रख नहीं रहे हो उसमें फिर से वापस। तो क्या करेंगे इसमें, देखो ऐसे बताता हूँ कि पहले को वाइट, हम मान लो कि मैं गया उसमें पिक करने के लिए, मैं रिटर्न नहीं रख रहा हूँ, मैंने वाइट उठाया तो वाइट मेरे पास रह गया। और ऐसा नहीं कि पहला वाइट होना है, वन ऑफ देम कोई भी होना चाहिए, कोई भी एक उसमें से वाइट हो और दूसरा येलो हो जाए, मतलब दोनों डिफरेंट कलर के हो जाए। इसलिए मैंने लिख दिया है कि और डिफरेंट कलर करके भी लैंग्वेज आ सकता है। तो इसमें मेरे पास ऑर्डर वो नहीं है कि पहले मुझे वाइट ही उठाना है, पहले वाइट भी उठा सकता हूँ, पहले येलो भी उठा सकता हूँ, तो दोनों केसेस हैं। तो आज देखो मैं एक बार क्या करता हूँ, पहले वाइट उठाने वाला हूँ, फिर येलो उठाने वाला हूँ, उसके बाद ऐसा भी हो सकता है कि येलो उठाऊँ फिर वाइट उठाऊँ, ठीक है। आ जाओ, विदाउट रिप्लेसमेंट है, मैंने एक बार उठा लिया तो रखूंगा नहीं उसको वापस। तो जब मैं गया मेरे पास टोटल कितने थे pen, X plus Y pen थे, ठीक है। तो मैंने नीचे लिखा कि एक्स प्लस वाई तरीके से कोई भी एक पेन को उठा सकता था मैं, उसमें से मुझे क्या करना है, वाइट पेन चूज़ करना है पहले वाले में, तो एक्स तरीका हो जाएगा। अब जब मैंने ये उठा लिया है, ठीक है, तो क्या मैं ये कह सकता हूँ कि मेरे पास अब जो है एक पेन कम हो गया होगा बॉक्स में, और अब जो मैं व्हाइट कलर के लिए जाऊंगा तब टोटल नंबर ऑफ वेज क्या बचेगा सर, तो x plus y minus one, क्योंकि एक पेन कम हो चुका है, है ना। एंड अब मैं क्या कर रहा हूँ, उस रिमेनिंग पेन जो बचे हुए हैं उसमें से सिंस एक व्हाइट तो जा चुका है, येलो पेन उठाना है, तो क्या येलो पेन कम हुआ है? नो, व्हाइट पेन ही आपने उठाया, तो येलो पेन वाई ही रहेगा। ये हो गया। तो ये हो गया कब आ, क्या आंसर कि सर पहले व्हाइट उठाया फिर येलो उठाया, लेकिन इसका उल्टा भी तो हो सकता है। आ जाओ, तो और वाला केस है ना कि या तो ये हो जाए और इसलिए बीच में प्लस लगा दिया हमने। अब देखो येलो कलर पहले जब मैं उठाने गया तो मेरे पास टोटल क्या था, एक्स प्लस वाई तरीके थे, उसमें से मुझे येलो उठाना था तो वाई रख दिया। सेम जब मैंने एक उठा लिया तो अब मेरे पास टोटल वेज बचे इतने, उसमें से वाइट उठाना है, तो वाइट पे तो कोई इन्फ्लुएंस नहीं पड़ा है जब येलो उठाया हमने, क्योंकि दोनों अलग कलर है, तो यहाँ पे एक्स हो जाएगा। ये भी आंसर है, ये भी आंसर है, मतलब आप देख रहे होगे कि डिनोमिनेटर दोनों का सेम है, x plus y into x plus y minus one. I hope मैं प्रीवियस वाले में आपने ऊपर नहीं लिख रहा था, है ना। तो यहाँ पे देखो ऊपर भी क्योंकि डिनोमिनेटर सेम है और न्यूमरेटर भी सेम है, तो मैं क्या कह सकता हूँ ऊपर टू एक्स वाई हो जाएगा and this is your answer, ठीक है। और इस चीज़ को अगर आप एक चीज़ ध्यान दोगे तो इस चीज़ को ऐसे भी कैलकुलेट कर सकते थे, ध्यान देना, पहले वाला पॉइंट का ही बता रहा हूँ अभी, कि आपको क्या करना था ना, दो बॉल पिक करना है आपको। मान लो जैसे एक्स प्लस वाई टोटल था, उसमें से अगर ऐसा क्वेश्चन आता है कि दो बॉल पिक करने हैं दोनों डिफरेंट कलर के, ऐसे भी बोल सकते हैं। लैंग्वेज देखना अलग अलग लैंग्वेज तरीके से देता है, बट तरीका वही रहता है कि ऐसे भी लिख के दे सकते हैं कि one of them is white and other is yellow, या फिर दो बॉल पिक करो दोनों डिफरेंट कलर के हो, वो कैसे सोच सकते थे ऐसे, और दोनों केस में सेम ही आंसर होगा क्योंकि मतलब दोनों का सेम है। तो सर टोटल मेरे पास एक्स प्लस वाई था, उसमें से दो बॉल निकाले तो x plus y C two, ठीक है। अच्छा एक वाइट होना चाहिए तो एक्स सी वन इंटू एक आपका येलो होना चाहिए तो y C one. X C one का मतलब एक्स हुआ, वाई सी वन का मतलब वाई हुआ, इसका मतलब क्या होगा sir, x plus y into x plus y minus one, ठीक है। नीचे क्या होगा, टू फैक्टोरियल, नीचे टू फैक्टोरियल होगा, ये टू ऊपर चला जाएगा ना, ऊपर भेज देता हूँ और नीचे वाले टू को हटा देता हूँ। क्या आप देख रहे हैं कि दोनों सेम ही है, ठीक है ना। तो अगर ऐसा आपको क्वेश्चन आता है ना कि विदाउट रिप्लेसमेंट वाला केस, ध्यान देना, समझो इस चीज़ को, विदाउट रिप्लेसमेंट वाला केस है, ठीक है। आप चाहें तो यही तरीका ध्यान रख सकते हो, इसमें ज़्यादा कंफ्यूजन नहीं होता है, ठीक है। आप अगर ये रखोगे तो थोड़ा क्विकली आ जाता है, दोनों अलग अलग नहीं करना पड़ता है, लेकिन ये है कि इसमें ना आपको कभी भी कंफ्यूजन नहीं आएगा। बट मैं ये कहना चाहता हूँ कि जब भी विदाउट रिप्लेसमेंट वाला केस है कि रिप्लेस नहीं कर रहे हैं आप, और आपको बोला जाए कि आप दो बॉल उठा रहे हैं, तो आप क्या कर सकते हो, ये भी लगा सकते हो, ऐसे भी कर सकते हो कि आप टोटल पहले देख लो, टोटल में आप वहाँ से दो बॉल निकालो और जो रिक्वायर्ड है वो आप निकालो। इसमें ऑर्डर सोचने की जरूरत नहीं, क्योंकि ऑलरेडी ये जो नीचे वाला टू है ना वो ऑर्डर को मैटर कर ले रहा है, इंक्लूड कर ले रहा है, समझ रहे हो, ठीक है। लेकिन आपको जो अच्छा लगता है, मैंने दोनों बस तरीके बता दिए। अब देखो सेकंड जो क्वेश्चन पूछा है वो क्या पूछा है, यहाँ पे बता रहा हूँ सेकंड वाले को, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सेकंड वाला भी, कि फर्स्ट वाइट होना चाहिए। इस बार ऑर्डर मैटर हो गया। पहले क्या था ना कि आपको पहले वाले क्वेश्चन में बोला है कि दो बॉल आप निकालिए, यार ये मच्छर दिमाग खराब कर रहा है, दो बॉल निकालिए, पहला व्हाइट होना चाहिए, दूसरा येलो होना चाहिए। ऑर्डर के बारे में नहीं बोला और विदाउट रिप्लेसमेंट था, विदाउट रिप्लेसमेंट ऑर्डर के बारे में नहीं बोला था, तो आप ये तरीका भी लगा सकते थे, ठीक है। लेकिन अब मुझे क्या बोला कि दो बॉल निकालो, लेकिन पहला क्या होना चाहिए, व्हाइट होना चाहिए और दूसरा येलो होना चाहिए। मतलब अब आपके पास लाइक ऑर्डर है, राइट। तो आ जाओ देखो, इस केस में मैं उठाने जा रहा हूँ एक्स प्लस वाई, मेरे पास तरीका था, उसमें से मैंने पहला येलो उठा दिया, पहला येलो उठाया तो ये हो गया। एंड सिमिलरली जब मैं सेकंड बॉल के लिए गया तो टोटल नंबर ऑफ वेज कम हो गए और ऊपर क्या लिख दूंगा वाई, क्योंकि यही था ना वो इस केस में, इस केस का पूछ रहा है आपको कि पहला वाइट हो दूसरा येलो हो, तो यही आंसर होगा ना, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। लेकिन जब ऑर्डर यहाँ पे, सिंस यहाँ पे ऑर्डर मेंशन था, ऑर्डर मेंशन्ड, ये स्लाइड को बहुत अच्छे से देखना, एक बार समझ नहीं आया दूसरी बार देखना, तीसरी बार देखना, क्योंकि इस ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। इसमें अगर आप गलत कर लोगे तो पूरा गलत हो जाएगा, चाहे कितना भी आप अच्छे से प्रोबेबिलिटी सीख लें। और है बहुत सिंपल, ठीक है। अगर आपको लगता है कि सर मैं इसको याद नहीं रखना चाहता, कंफ्यूजन होगा, तो मैं इस, आप इस तरह को ध्यान रखिए कि दोनों केसेस आप अलग अलग बना के कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है। और इसमें जब आपको सिंगल केस का पूछेगा तो ये हो जाएगा, समझ गए। तो विदाउट रिप्लेसमेंट में दोनों केस I hope आपको समझ आया होगा। अब हम लोग विथ रिप्लेसमेंट वाला करते हैं, with replacement case two with replacement. इसमें देखिए, इसमें क्या होगा ना कि आपने पहला निकाला फिर रख दिया, रिप्लेस कर दिया। देखो फर्स्ट वन ऑफ देम, एक वाइट होना चाहिए दूसरा येलो होना चाहिए। आ जाओ देखो, जब मैं गया तो मेरे पास टोटल एक्स प्लस वाई थे, उसमें से एक्स वाइट है और वाई येलो है।
जब मैं पहला पिक करने गया, क्योंकि यहाँ पे ऑर्डर मेंशन नहीं किया है, तो आपने क्या किया, देखा नीचे एक्स प्लस वाई और ऊपर आपने क्या किया, वाइट निकाल दिया, पहला वाइट फिर येलो, और इसमें ऐसा भी हो सकता है कि वाइट और येलो बाद में, ठीक है, बीच में प्लस आएगा। अब विथ रिप्लेसमेंट में क्या हुआ ना कि आपने जब पहला निकाला, देखा और रख दिया कि ठीक है पहला वाइट निकल गया, मैंने देख लिया, रख दिया उसको। अब आपके पास फिर से जब सेकंड बॉल उठाने जाओगे तो टोटल आपके पास एक्स प्लस वाई ही बचा हुआ है, that is the only difference, और कुछ भी डिफरेंस नहीं है, ठीक है। लेकिन इसी को ना आप क्लियरली नहीं समझते हो तो आपको लगता है कि क्या हो गया क्या नहीं हो गया, बहुत सिंपल है वैसे। तो अब आपने देखा एक्स प्लस वाई, अब आपको क्या करना है, येलो बॉल पिक करना है, तो येलो बॉल वाई है, हो गया इसका आंसर। सिमिलरली अगर आप यहाँ जाओगे तो यहाँ पे भी वही होगा, एक्स प्लस वाई नीचे, पहले येलो पिक करोगे, फिर से आपने देख के रख दिया तो अभी भी टोटल वही रहेगा और यहाँ एक्स आ गया। और इस चीज़ को हम क्या कह सकते हैं, two x y divided by x plus y का होल स्क्वायर। समझ गए? अच्छा, पॉइंट नंबर टू, सेकंड क्या है कि फर्स्ट वाइट होना चाहिए, इसका मतलब वो इस बार ये वाला केस बस पूछ रहा है, ये वाला केस पूछ रहा है, तो आंसर क्या हो जाएगा, x divided by x plus y into y divided by x plus y, so your answer is x y divided by x plus y का होल स्क्वायर। समझ गए ना? तो बहुत सिंपल है, बस कंफ्यूजन आपको नहीं होनी चाहिए, इसलिए मैंने सेपरेट में लास्ट में करवाया कि आपको ध्यान रहे ये चीज़, ठीक है। तो इसी के साथ जो प्रोबेबिलिटी के जितने भी कॉन्सेप्ट थे इंपॉर्टेंट वो मैंने आपको बता दिया है। अब आपका काम है इसको बार बार रिवाइज करना। एक बार आप समझ जाते हैं तो फिर से आप सारे क्वेश्चन खुद से बना पाते हैं, क्योंकि ऐसा हुआ होगा जब मैं पहली बार बता रहा हूँ तो आपको सारी चीज़ें मैं बता रहा हूँ ना तो आपको क्लियर हो रहा है, लेकिन एग्जाम के टाइम में या फिर खुद से जब प्रैक्टिस करते हैं तो हमें खुद से सोचना पड़ता है, उस टाइम ऊपर नीचे हो सकता है, तो वो चीज़ आपको बार बार करनी पड़ेगी अगर आप प्रोबेबिलिटी को बहुत स्ट्रॉन्ग एरिया बनाना चाहते हैं, ठीक है। और इसके लिए ये जो without replacement and with replacement वाला है, अगर आपको लगता है कि सर मुझे कोई भी कंफ्यूजन नहीं चाहिए, जल्दी जल्दी मुझे आंसर करना है और करेक्ट मेरा आंसर आए हर बार, कभी भी मुझे कंफ्यूजन ना हो, तो आप ये कर सकते हो कि ना आप एक सेकेंड दोनों अलग अलग करके करना कि एक बार वाइट येलो फिर येलो वाइट, दोनों केस आप ले लो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। मैं क्या करता हूँ, मैं डायरेक्टली ये करने की कोशिश करता हूँ क्योंकि मेरे को सारी चीज़ें अच्छे से क्लियर है। आपको अगर कभी भी डाउट होता है तो आप इसको भूल सकते हो, इसको यूज़ कर लो कि सर, सर मैं दोनों केसेस बना के चलूँगा, मुझे कभी भी दिक्कत नहीं होगी आपको, मैं ये हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ कहता हूँ। इसमें ना कई बार क्या होता है बच्चों को, जैसे मैं तो सोच पा रहा हूँ बट बच्चों को थोड़ी कंफ्यूजन हो जाती है, इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि अगर नहीं भी करोगे तब भी चलेगा, दोनों में आपने दिखा दिया है मैंने, सेम आंसर आता है, ठीक है। तो इसी के साथ वीडियो को एंड करेंगे। जितने भी सारे कॉन्सेप्ट थे वो बता दिए हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, और जो भी आपके फीडबैक्स हैं कि सर आ, कैसा लगा वीडियो वो भी बताइएगा, जिससे कि हमें भी मोटिवेशन मिलती है कि जो मेहनत किया है मैंने यहाँ पे दो घंटे का अप्रॉक्स, वो आप लोगों को फ्रूटफुल लग रहा है कि नहीं, ठीक है। और कौन देख रहा है कम से कम ये तो पता चले, एल्स रिकॉर्डिंग करके मैं आपको प्रोवाइड कर देता हूँ तो एक्चुअल में पता नहीं चलता, लाइव में कम से कम मुझे ये पता चलता है कि कौन बच्चा देख रहा है, कौन सीख रहा है, ऐसा। Thank you so much and all the very best.